प्राचीन भारत के इतिहास के एक महत्वपूर्ण टॉपिक, अगर उस टॉपिक की हम बात करें जिसका नाम है वैदिक काल। जब भी वैदिक काल की बात आती है तो हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं। वैदिक काल आज के भारत की एक तरह से हम कह सकते हैं कि न्यू थी, जिसे हम दो भागों में बांटकर पढ़ते हैं, ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल। जहां पर ऋग्वैदिक काल का जो समय था वो 1500 से लेकर 1000 ईसा पूर्व का समय था। दूसरा उत्तर वैदिक काल जो था 1000 से लेकर 600 ईसा पूर्व। हम ये नोट्स की मैराथन सीरीज हम पढ़ रहे हैं, जहां पर हम कोशिश करेंगे कि इस माइंड मैप कॉन्सेप्ट के साथ हम आपके पूरे सेशन, पूरे सीरीज को कंप्लीटली तैयार कर सके, ताकि कम समय में आप ज़्यादा अंक लेकर आएं। तो आप हमारे साथ नोट्स बनाते चल सकते हैं, लिखते चल सकते हैं, या इस नोट्स को आप E-Learning With Durgesh से प्राप्त कर सकते हैं। मेरे द्वारा ये क्लासेस आप सभी के लिए निःशुल्क देश में राष्ट्र में उपलब्ध रहेंगी, लेकिन इस सेशन के अंत तक आप बने रहेगा। सबसे पहले जो इधर की लाइन है, यहाँ पर हम पढ़ेंगे ऋग्वैदिक काल और यहाँ पर उत्तर वैदिक काल। इन दोनों में डिफरेंस हम लगातार कई मामले में पढ़ेंगे, जैसे सामाजिक व्यवस्था क्या थी उनकी, उनकी संस्कृति में अंतर क्या था। तो सबसे पहला जो टॉपिक हम लोग को पढ़ना है ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल में स्रोत क्या क्या थे, कैसे इन दोनों के बारे में जानकारी हमें मिलती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो ऋग्वेद, हमें उत्तर ऋग्वैदिक काल की जो जानकारी है वो हमें कहां से मिलती है? वो हमें ऋग्वेद से मिलती है। कहां से मिलती है? ऋग्वेद संहिता से मिलती है। एक क्लियर हो गया कि ऋग्वेद काल की जानकारी हमें ऋग्वेद संहिता से मिलती है, जिसमें 10 मंडल और 1028 सूक्त थे। वहीं उत्तर वैदिक काल की जानकारी हमें चारों वेदों से मिलाकर मिलती है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो यहां पर उनके बारे में जिक्र किया गया है। ठीक, अब हम और आगे चलते हैं ताकि हम क्रम में देख सकें। यहां पर कुछ ऐसी प्रमुख चीजें हैं जिनको आपको याद करना है, जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। दूसरा से सातवां मंडल, दूसरे से सातवें मंडल को गोत्र मंडल कहते हैं। कौन सा मंडल कहते हैं? गोत्र मंडल कहते हैं। वहीं पहला और दसवां मंडल जो था ऋग्वेद का, उसे हम परिवर्ती काल के नाम से जानते हैं, जो हमें ऋग्वैदिक काल के स्रोत में पता चलता है। सातवें मंडल का नाम ऋषि वशिष्ठ था, तीसरे मंडल का नाम विश्वामित्र और छठे मंडल का नाम भारद्वाज था। बाकी हमें इस काल की, इस समय की जानकारी कस्सी अभिलेख से मिलती है। किससे मिलती है? कस्सी अभिलेख से मिलती है, जिसमें यह पता चलता है आर्यों के आगमन के बारे में। और क्या था? अगला था बोगजकोई अभिलेख, जिसमें राजाओं के संधि का पता चलता है। राजाओं के संधि के बारे में हम जान पाते हैं, पढ़ पाते हैं, समझ पाते हैं। वहीं आगे अगर हम बढ़ेंगे तो यहां पर कुछ चीजें आपको और देखनी होगी, कुछ चीजें हम लोग को और जाननी होगी। यहां पर ऋग्वैदिक काल में चित्रित धूसर मृदभांड थे। भगवानपुरा हरियाणा 13 कमरों का मकान मिला था। यहां पर भगवा, भगवानपुरा कह सकते हैं, भगवानपुरा हरियाणा में था, भगवानपुरा हरियाणा में था, जहां 13 कमरों का मकान मिला था। वहीं अगर हम उत्तर वैदिक काल की बात करें तो उत्तर वैदिक काल में क्या था? चित्रित धूसर मृदभांड थे, उत्तरी काले मृदभांड थे, अतिरजी खेड़ा उत्तर प्रदेश में था। अतिरजी खेड़ा कहां था? उत्तर प्रदेश में था, जहां पे लौह उत्खनन का केंद्र था। क्या था? लौह उत्खनन का केंद्र था। कहां पे? उत्तर वैदिक काल। लौह उपकरण के क्या थे? श्याम अयस्क थे और कृष्ण अयस्क थे। श्याम और कृष्ण अयस्क थे। ये परीक्षाओं में खूब ज्यादा आपके पूछे जाते हैं। अब हम और आगे चलेंगे तो अब हम इनके भौगोलिक विस्तार के बारे में पढ़ते हैं। भौगोलिक विस्तार के बारे में सबसे पहले हम उत्तर वैदिक काल को पढ़ लेते हैं। ये छोटा सा है। उत्तर वैदिक काल का जो विस्तार था, फैला हुआ था, वो उसे हम ब्रह्मर्षि देश कहते हैं। कौन सा देश कहते हैं? ब्रह्मर्षि देश के नाम से जानते हैं। ये जो पूरा क्षेत्र था ना, ये गंगा यमुना का पूरा द्वाप क्षेत्र था और साथ ही साथ हिमालय पर्वत, हिंद से हिंद महासागर, विंध्यन पर्वत तक सीमा, मतलब यहां पर हिमालय, विंध्यन और मध्य देश को मिलाकर हमारा महर्षि देश था। अच्छा, पूरा फैलाव था हिमालय, विंध्यन और मध्य देश। लेकिन ब्रह्मर्षि देश किसे कहते थे? गंगा यमुना का जो दोआब क्षेत्र था इसे हम ब्रह्मर्षि देश कहते थे। दोनों चीजें अलग अलग हैं, समझिएगा। ब्रह्मर्षि देश किसे कहते थे? तो जो गंगा यमुना का उपजाऊ दोआब क्षेत्र था उसे ब्रह्मर्षि देश कहा जाता था। जबकि इस काल का, उत्तर वैदिक काल का जो विस्तार था वो हिमालय पर्वत से लेकर हिंद महासागर, मतलब विंध्यन पर्वत तक सीमा थी, माने हिमालय, विंध्यन और मध्य देश को तक ये फैला हुआ था। अब हम चलते हैं ऋग्वैदिक काल की तरफ। ऋग्वैदिक काल में एक सवाल आता है, सप्त सैंधव किसे कहते हैं? वैसे सप्त सैंधव के साथ देखा जाए तो यहाँ पर कुल 25 नदियों का संगम मिलता है, 25 नदियां में पढ़ने को मिलती है ऋग्वैदिक काल में। लेकिन सप्त सैंधव की अगर हम बात करें, जिसमें आपकी प्रमुख नदी है सिंधु, झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ब्यास और सरस्वती, इन सात नदियों को सप्त सैंधव कहा जाता है। परीक्षा में इनके पुराने नाम पूछ लेते हैं ऋग्वैदिक काल में, तो सिंधु नदी का हिरण्मयी नाम है, झेलम का वितस्ता है, चिनाब का अस्कनी है, सतलज का सतुद्री है, रावी का परुष्णी है, ब्यास का विपाशा है, सरस्वती नदी सरस्वती है और सरस्वती नदी सबसे पवित्र नदी थी। माने ऋग्वैदिक काल की सबसे जो पवित्र नदी थी वो कौन सी नदी थी? वो आपकी सरस्वती नदी थी। कौन सी नदी थी? सरस्वती नदी थी। वैसे अगर पवित्र नदियों की बात करें तो क्या था? मातेतमा, नदीतमा और देवीतमा, ये और पवित्र नदियां थी। लेकिन सबसे पवित्र नदी कौन सी थी? सरस्वती थी। ऋग्वेद में गंगा नदी का जिक्र एक बार हुआ है, वहीं यमुना नदी तीन बार। तो यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसे लिख सकते हैं। अब यहां पर है मुजक का, ये हिमालय की चोटी कहते थे। धनु क्या था? मरुस्थल क्षेत्र से परिचित थे, उसे धनु कहते थे। अरावली दक्षिणी सीमा थी, कुंभा काबुल और सदानीरा, गंडक नदी को सदानीरा कहते थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से आपकी परीक्षाओं में सवाल पूछे जाते हैं।
तो अब हम लोग इसके और आगे चलते हैं क्रमवार रूप से आपको साथ में लेकर। अब आपके सामने सांस्कृतिक संरचना, माने ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल की सांस्कृतिक संरचना में क्या अंतर था, क्या डिफरेंस था, एक साथ हम लोग पढ़ लेंगे ताकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर रहे और परीक्षा में जब भी यहाँ से सवाल है सवाल गलत ना होने पर। मेरा यही सबसे बड़ा पहला प्रयास रहेगा आपके सवाल गलत ना होने पर, ज्यादा ज्यादा सवाल आप सही करें। इसमें जो सामाजिक संरचना थी, ये परिवार, परिवार से मिलकर ग्राम, ग्राम से मिलकर विश्व, विश्व से मिलकर जन में बटे थे। वहीं उत्तर वैदिक काल में ये जन और महाजनपद में बटे थे। एक टॉपिक आता है वर्ण व्यवस्था, ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि वर्ण व्यवस्था कैसी थी। तो जो ऋग्वैदिक काल था, यहाँ पे जो वर्ण व्यवस्था का मेन बेस था वो रंग था, उनका कर्म था, आर्य और अनार्य के आधार पर था। मैंने पहले जो वर्ण व्यवस्था थी वो रंग और कर्म के आधार पर थी, आर्य और अनार्य के आधार में थी। और लेकिन आगे चलकर जो वर्ण व्यवस्था हो जाती है वो किसके आधार पर हो जाती है, वो जन्म के आधार पर होती है। जिस परिवार, जिस कुल में, जिस वर्ण में आपका जन्म होता है, अब उसी वर्ण के होते हैं। तो यहां पे जो वर्ण व्यवस्था थी उत्तर वैदिक काल में वो चार थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। उसमें भी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य को विशेषाधिकार थे और शूद्र जो थे इन तीनों वर्गों की सेवा करते थे। किसकी? ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य की। तो यहां पर हम लोगों ने देख लिया। लेकिन ऋग्वैदिक काल में एक बात और मिलता है कि जो दसवां मंडल है, ध्यान दीजिएगा, जो दसवां मंडल है जिसे पुरुषोक्त है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र का जिक्र मिलता है। वहीं ऋग्वैदिक काल में जो छुआछूत की अवधारणा नहीं थी, माने ऋग्वैदिक काल में छुआछूत की भी अवधारणा नहीं थी। तो यहां तक हम लोगों ने देख लिया। अब हम देखते हैं उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में सोलह संस्कार थे। कितने संस्कार थे? सोलह संस्कार थे। ये परीक्षा में पूछे जाते हैं, मैं आपसे भी पूछ रहा हूं। पहला संस्कार कौन था और अंतिम संस्कार कौन सा था? जैसे मैं अंतिम संस्कार कहूंगा आपके मन में नाम तो उसका आ गया होगा, लेकिन वैसे आपको बताना है, बाकी नोट्स में आपको पूरा मिल जाएगा वहां पर अगर आपने पढ़ा होगा या पढ़ेंगे। तो ये सभी क्लासेस आपके लिए निःशुल्क है, इसलिए आप लोग जुड़े रहिएगा। अब यहां पर क्या है, चार आश्रमों की चर्चा हुई है। चार आश्रम कौन थे पूछा जाता है परीक्षाओं में, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। इन चार आश्रम की जो बात हुई है वो उत्तर वैदिक काल में हुई है। कहां पर हुई? उत्तर वैदिक काल में हुई है। ठीक, तो यहां तक अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, जो भी इस वीडियो को हमारे साथ पढ़ा और देख रहे हैं। अब इसके साथ साथ हम देखेंगे कि ऋग्वैदिक काल में दास का मतलब क्या था। ये ऋग्वैदिक काल है, मतलब जो घरेलू कार्य में प्रयोग होते थे उन्हें हम दास कहते थे। दस्यु क्या था? जो मूल निवासी थे उन्हें दस्यु कहा जाता था। पड़ी क्या थे? पशु को चुराने वाले चोर को पड़ी कहा जाता था, खासकर ये गाय चुराया करते थे।
वहीं उत्तर वैदिक काल में पुरुषार्थ की अवधारणा क्या थी? चार पुरुषार्थ की अवधारणा थी, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछा जाता है। और यहां पर क्या था? गोत्र बहिर्गमन विवाह था। उत्तर वैदिक काल में क्या था? गोत्र बहिर्गमन विवाह प्रणाली प्रथा थी। अब हम महिलाओं के अधिकार की बात करते हैं कि उत्तर वैदिक काल में क्या था, ऋग्वैदिक काल में क्या था। तो सबसे पहले हम उत्तर वैदिक काल में चलाते हैं, एक लाइन में जान लेते हैं कि महिलाओं के सारे अधिकार छीन लिए जाते हैं। कब? उत्तर वैदिक काल में। उत्तर वैदिक काल में पैतृक संपत्ति और सभा में प्रवेश करने का अधिकार भी क्या था? छीन लिया गया था महिलाओं से। वहीं ऋण की व्यवस्था अवधारणा थी, पुत्र ऋण भविष्य के लिए, देव ऋण भगवान देवताओं के लिए, ऋषि ऋण ऋषि के लिए, पितृ ऋण सृष्टि चलाने वालों के लिए। तो यहां पर चार प्रकार के ऋण की भी अवधारणा थी उत्तर वैदिक काल में। लेकिन अब हम लोग चलते हैं ऋग्वैदिक काल में। सबसे पहले महिलाओं की दशा पर फोकस करते हैं। महिलाओं की दशा क्या थी? यहां पर देखिए, बाल विवाह नहीं था, पर्दा प्रथा नहीं था, सती प्रथा नहीं था, विधवा विवाह विनियोग द्वारा था, निकट संबंधी के लिए था। वो आगे हम लोग जो इतिहास की पूरी सीरीज आपने पढ़ा होगा वहां पर एकदम हमने स्पष्ट रूप से पढ़ाया और बताया, इसलिए दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। दूसरा, शिक्षा का अधिकार, माने महिलाओं को ऋग्वैदिक काल में शिक्षा का अधिकार था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में अधिकार नहीं था। दुहित्र माने पुत्री के लिए अंतरजातीय विवाह था। ध्यान दीजिएगा कि पहले जो विवाह था अंतरजातीय विवाह था। ऋग्वैदिक काल में अंतरजातीय विवाह हो सकता था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में गोत्र बहिर्गमन विवाह था। तो ये कई मेजर अंतर थे। उसके अलावा भी अगर हम लोग देखें तो यहां पर क्या था? अमाजू माने अविवाहित कन्या को अमाजू कहा जाता था। और उसके अलावा घोषा, सिक्ता, अपाला, बिस्वारा, ये लोपामुद्रा, ये बहुत ही प्रसिद्ध ऐसी हैं जिनको पढ़ा जाता है, परीक्षा में पूछा जाता है, इनका संबंध ऋग्वैदिक काल से है, ऋग्वैदिक काल की महिला। अब यहां पर पितृसत्तात्मक समाज था। समाज कैसा था? पितृसत्तात्मक था। उसके अलावा संयुक्त परिवार प्रणाली थी। परिवार प्रणाली कैसी थी? संयुक्त थी। कब? ऋग्वैदिक काल में। नृत्य माने भाई, भतीजा, कजन, क्षेत्र नियोग से उत्पन्न जो संतान होता था उसे क्या कहा जाता था? उसे हम क्षेत्रज कहते थे। अर्धांगिनी माने शतपथ ब्राह्मण में, जो शतपथ ब्राह्मण है वहां पे पत्नी को अर्धांगिनी कहा गया है। तो यहां तक आप लोगों ने पढ़ा, देख लिया, समझ लिया। अब हम इसी के साथ सेशन को और आगे लेकर चलते हैं।
अब आगे है देखिए आर्थिक व्यवस्था। अब आर्थिक व्यवस्था के बारे में भी दोनों में कई महत्वपूर्ण चीजें उसको पढ़ लेते हैं। देखिए नोट समझ अगर कोई भी जानकारी चाहिए इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। E-Learning With Durgesh के ऑफिस का नंबर है। मेरे द्वारा जो भी क्लासेज हैं वो आप सभी के लिए निःशुल्क हैं, देश हित में है और राष्ट्र हित में है सभी लोग। और अगर अभी तक आप टेलीग्राम पर नहीं जुड़े तो टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh आप जरूर जुड़िएगा, जो भी लोग इस वीडियो को देख पा रहे हैं या पढ़ रहे हैं। चलिए इस सेशन को हम और आगे लेकर चलते हैं। यहां पर है आर्थिक व्यवस्था। आर्थिक व्यवस्था में इधर ऋग्वैदिक काल है, इधर उत्तर वैदिक काल है। तो जो ऋग्वैदिक काल है उसमें कृषि की अगर हम बात करें, एग्रीकल्चर की बात करें, तो पहले इनके लिए पशुपालन क्या था? आर्यों का पहला पेशा क्या था? पशुपालन था। लेकिन जो द्वितीयक पेशा था वो कृषि था। कृषि क्या था? सेकेंडरी था। माने आर्यों का द्वितीयक पेशा जो था ये केवल यव जौ की खेती थी। केवल केवल कृषि में जौ की खेती करते थे और पहला पेशा इनका पशुपालन था। पशु में आगे देखेंगे गाय, उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में इनकी जो प्राथमिक पेशा था वो क्या था? कृषि हो गया। माने जो पहले पशुपालन से किसी में चले आए वो कृषि में। माने उत्तर वैदिक काल में प्राथमिक पेशा क्या था? कृषि। कृषि में भी क्या? गेहूं, धान और जौ। जबकि पशुपालन जो था उत्तर वैदिक काल में द्वितीय पेशा हो जाता है। तो यहां तक आपको समझ में आ गया। माने ऋग्वैदिक काल में पहला पेशा उनका पशुपालन था, दूसरा कृषि में भी वो भी यव जौ था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में इनका प्राथमिक पेशा कृषि था, जिसमें गेहूं, धान, जौ आदि उगाते थे ये, और पशुपालन का द्वितीय पेशा हो जाता है। भूमि की अवधारणा की बात करते हैं। भूमि की स्वामित्व की अवधारणा नहीं थी ऋग्वैदिक काल में। भूमि स्वामित्व की, भूमि की मालिकाना की अवधारणा नहीं थी। लेकिन उत्तर वैदिक काल में भूमि स्वामित्व की अवधारणा भी आ गई थी। भूमि के मालिक भी होने लगे। ठीक, एक और बात है, निष्क। ऋग्वैदिक काल में आभूषण पर अभी मुद्रा बन गई थी। मैंने अभी क्या होती? मुद्रा बन गई थी। मैंने ऋग्वैदिक काल में आभूषण थी निष्क, अब क्या होती? मुद्रा बन गई थी उत्तर वैदिक काल में। अब एक बात करते हैं यहां पर गाय को लेकर। हम ऋग्वैदिक काल की बात करें तो गाय सर्वाधिक महत्वपूर्ण पशु माना जाता था। ऋग्वैदिक काल में गाय सबसे महत्वपूर्ण पशु माना जाता था। गाय को अघन्या कहा जाता था। अघन्या का मतलब क्या था? न मारे जाने वाले योग्य, माने न मारे जाने योग्य जो पशु था वो हमारा गाय, जिसे अघन्या कहा जाता था। गोमत माने धनी व्यक्ति को गोमत कहते थे। गविष्ट गाय की खोज। गोपति माने गाय के रक्षक को गोपति कहा जाता था। तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए महत्वपूर्ण था। अगर हम बात करें आपके आर्थिक व्यवस्था में अंतर, वहीं कुछ और अंतर आपके सामने आता है।
कृषि वर्षा पर निर्भर थी। ऋग्वैदिक काल में जो कृषि थी वो किस पर निर्भर थी? वो वर्षा पर निर्भर थी। वो ऋतु से परिचित थे। ऋग्वैदिक काल के जो लोग थे वो उनकी जो कृषि थी वर्षा पर निर्भर थी और ऋतु से भी परिचित थे। लेकिन जब हम उत्तर वैदिक काल की बात करते हैं तो कृषि रोपण विधि थी। कृषि कैसी थी? रोपण विधि थी, अधिशेष की संभावना नहीं थी। तो यहां तक हम लोगों ने देख लिया। अब यहां पर एक टॉपिक आता है, शिल्प की बात करते हैं। यहां पर शिल्प उद्योग कैसा था? इनका जो शिल्प उद्योग था ऋग्वैदिक काल में कम विकसित था, शिल्प उद्योग कम विकसित था। मृदभांड, रथ बनता था, अस्त्र शस्त्र, लोहे की जानकारी नहीं थी। ऋग्वैदिक काल के लोगों को लोहे की जानकारी नहीं थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिखना चाहते लिख लें, वहां से चाहे तो स्क्रीनशॉट कर लें, या E-Learning With Durgesh ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे भी आपको पूरी नोट्स मिल जाएगी, या प्ले स्टोर पे है E-Learning With Durgesh का ऐप। दूसरी चीज हम देखें, व्यापार सीमित था, वस्तु विनिमय प्रणाली यहां तक देख लेते हैं। पहले शिल्प उद्योग कम विकसित था, मृदभांड, रथ, अस्त्र शस्त्र बनते थे, लोहे की जानकारी नहीं थी। वहीं उत्तर वैदिक काल की जब तरफ हम आते हैं तो यहां पे क्या था, लोहे की जानकारी थी। बहुत इंपॉर्टेंट है कि उत्तर वैदिक काल के लोगों को लोहे की जानकारी हो चुकी थी। अभी युद्ध शस्त्रों का भी निर्माण करते थे, वस्त्र निर्माण, रथ बनाना और मुद्रा, माने युद्ध अस्त्र, जो युद्ध के अस्त्र होते थे उसका भी निर्माण उत्तर वैदिक काल के लोगों ने शुरू कर दिया था। तो यहां तक हम लोगों ने उन महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट को पढ़ और देख लिया जहां से परीक्षा में सवाल आते थे। आगे अगर हम देखें व्यापार, तो ऋग्वैदिक काल का जो व्यापार था ऋग्वैदिक काल में सीमित था। वस्तु विनिमय की प्रणाली थी, एक वस्तु देकर दूसरी वस्तु लेते थे। लेकिन वहीं हम जब उत्तर वैदिक काल की तरफ चलते हैं तो व्यापार बढ़ गया, माने यहां सीमित था, यहां व्यापार बढ़ गया। वस्तु विनिमय प्रणाली अभी भी मौजूद थी, माने अभी भी वस्तु विनिमय प्रणाली मौजूद थी। अब देखते हैं समता मूलक समाज था। यहां पे एक समाज कैसा था? समता मूलक था। लेकिन यहां पर क्या था? विषमता मूलक समाज था। माने ऋग्वैदिक काल में समता मूलक समाज था और उत्तर वैदिक काल में विषमता मूलक समाज था, जिसमें कबीलाई अर्थ में, अर्थव्यवस्था में दरार था। माने कबीलाई अर्थव्यवस्था में क्या था, यहाँ पे दरार हो गया था। वहीं यहां पे देखें तो समता मूलक समाज था और कबीलाई अर्थव्यवस्था काफी मजबूत थी।
अयस, तांबा या कांसा को अयस कहते थे, तांबा या कांसा को, तांबा या कांसा को अयस। समुद्र जलाशय के लिए, माने वो समुद्र का भी जिक्र उसमें मिलता है जलाशय के लिए। अब यहां पे क्या था, अस्थाई सेना थी इनके पास, नगरों का उदय हुआ था जिसे हम आद्य नगरीकरण कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं, आद्य नगरीकरण। माने उत्तर वैदिक काल में अस्थाई सेना का विकास हुआ, नगरों का भी उदय होना शुरू हुआ, जिसे हम आद्य नगरीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं, आद्य नगरीकरण के नाम से हम जानते हैं। अब आप लोग बताइए यहां तक क्या आप लोगों को समझ में आ गया जो लोग हमारे साथ बने थे इस पूरे सेशन में? अगर कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि हम आपके सभी सवालों के प्राय जवाब दें ताकि आपके जवाब भी क्लियर हो जाए और पूरी नोट्स बन जाए। और मेरा मेरा उद्देश्य आपका सिलेक्शन है और हम सिलेक्शन के लिए ही आपको पढ़ा रहे हैं और हमें चाहेंगे कि आप पूरी तरह तत्पर होकर पढ़िए और चीजों को समझिए। जहां चीजें समझ में ना आए हमें कमेंट करिएगा, हम आपके सारे सवालों का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अब हम आते हैं राजनीतिक व्यवस्था में। एक तरफ ऋग्वैदिक काल, इधर उत्तर वैदिक काल। तो अब यहां पे जो राजनीतिक व्यवस्था इनकी थी, यहां पे परिवार, परिवार का जो मुखिया था उसे हम कुलप कहते थे। परिवार के मुखिया क्या कहते थे, कुलप कहते थे। गांव, गांव का जो मुखिया था उसे ग्रामीणी कहते थे। परिवार के बाद विष, सॉरी, परिवार के बाद कई परिवारों को मिलकर क्या बनते थे, ग्राम बनते थे। अब कई गांवों को मिलाकर विष बनते थे और कई विष को मिलाकर जैन बनते थे और कई जैन को मिलाकर पंच जैन बनते थे। पंच जैन को मिलाकर आगे हम लोग देखेंगे कि क्रम बढ़ता जाता है। अब यहां तक हम लोगों ने देख लिया। अब समझते हैं परिवार का मुखिया कुलप, ग्राम का मुखिया ग्रामणी, विष का मुखिया विषपति, पुराभेत्ता, जन, जन का मुखिया राजा होता था, गोप्ता जनस्य और पंचजन जिसमें पुरु, यदु, अनु, दर, दरयु और तरवुस थे। और ये वंशानुगत राजा कहीं कहीं निर्वाचन होता था। यहां पर जो राजा होता था वंशानुगत होता था, लेकिन कहीं कहीं इनका चुनाव होता। ये पांच आर्य थे, पुरु, यदु, अनु, दरयु और तुर्वश। ये पांच आर्य थे। ये पूछे जाते हैं आपके परीक्षाओं में, इसलिए इसे लिख लीजिएगा, रट लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। तो यहां तक आपने अगर समझ लिया तो अब हम चलते हैं। मतलब हम लोगों ने देखा परिवार का मुखिया कुलप था, ग्राम का मुखिया ग्रामीणी था, विष का विषपति, जैन का राजा और पंचजन जो पांच आर्य थे। और कहीं कहीं राजा वंशानुगत होता था, कहीं कहीं निर्वाचन भी होता था। अब यहां पर अगर हम देखें उत्तर वैदिक काल की तरफ बढ़ते हैं, यहां पे जन और जन से मिलकर जनपद बना, जन और जन से मिलकर क्या बना, जनपद बना और इसका राजा होता था।
भूमि क्षेत्र का प्रमुख होता था। यहीं से निरंकुशता की शुरुआत हुई और राजत्व को दैविक सिद्धांत यहीं से आया। माने राजा देव का रूप, भगवान का रूप है, माने राजा पृथ्वी पर देवता का प्रतिनिधि है। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ आया, माने राजतंत्रात्मक शासन प्रणाली थी। और यहां अभी भी कहीं कहीं निर्वाचन होता था। यहां पे क्या हो गया? राजतंत्र शासन प्रणाली आ गई। कहां पर? उत्तर वैदिक काल में। तो यहां तक ऋग्वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल अगर आपको समझ में आ चुका है तो आप लोग कमेंट करिए ताकि हम इस सेशन को और आगे आपके साथ लेकर क्रमवार रूप से चल सके। अब अगर हम यहां पे देखें, अतिथि गोहंता, अतिथि गोहंता माने गाय को न्योछावर कर सकते थे। अतिथि क्या थे? गोहंता माने गाय को न्योछावर कर सकते थे। अब यहां से एक महत्वपूर्ण टॉपिक आएगी जो आपको हम लोग को पढ़ना है, राजनीतिक संस्थाएं। और यहां राजनीतिक संस्थाएं तो पहले तो हम ऋग्वैदिक काल की पढ़ लेते हैं। ऋग्वैदिक काल में क्या था? सभा था। क्या था? सभा, मतलब राज्यसभा, सभा होता था। माने न्यायिक कार्य, वरिष्ठ लोग, सदस्य, महिलाएं भी शामिल थी। माने जो सभाएं होती थी उसमें न्यायिक कार्य होता था, न्याय दिया जाता था और इसमें महिलाएं भी शामिल होती थी, जो राज्यसभा कहलाती, जो क्या थी उस समय की राज्यसभा कहलाती थी। दूसरा समिति थी, दूसरा क्या थी? समिति थी, जिसका महत्व वाद विवाद, राजा का निर्वाचन होता था समिति के, और इसमें महिलाएं भी शामिल थी। माने सभा और समिति दोनों में महिलाओं की भागीदारी थी। और यह उस समय का लोकसभा कहलाता था। उस समय क्या कहलाता था? लोकसभा कहलाता था। सभा और समिति प्रजापति की पुत्रियां थी। सभा और समिति जो थी ये प्रजापति क्या थी? पुत्रियां थी, जिसका वर्णन कहां मिलता है? अथर्ववेद में मिलता है। कहां मिलता है? अथर्ववेद में मिलता है। अब हम इधर की तरफ चलते हैं, उत्तर वैदिक काल की तरफ। अब कहां चलते हैं हम लोग? उत्तर वैदिक काल की तरफ। तो उत्तर वैदिक काल में क्या है? राजनीतिक संस्थाएं, सभा और समिति, इनका महत्व कम हो गया। इनका महत्व क्या हो गया? अब यहां पर कम हो गया था। ठीक। विदत और गण, अच्छा विदत गण यहां पे भी है तो हम इसको स्क्रॉल कर लेते हैं ताकि आपको समझाना मेरे लिए आसान हो जाए। अब यह सभा समिति का महत्व कम हो गया था।
यज्ञों की शुरुआत हुई। अच्छा विदत पहले हमें बता लूं, उसके बाद तब आगे चलूंगा। देखिए यहां पर आ, आपको पूरा मैं बता दूं तब। देखिए सभा समिति हो गया, सभा समिति क्या थी? प्रजापति की पुत्रियां थी। विदप क्या था? माने आर्यों की प्राचीनतम संस्था को विदप कहते थे। आर्यों की प्राचीनतम संस्था को क्या कहते थे? विदप कहा जाता था। बलि, स्वेच्छा से दिया जाने वाला जो कर था उसे बलि कहा जाता था। गण, उग्र जीवा जीवगिरी माने पुलिसकर्मी को उग्र जीवगिरी कहा जाता था। दशराज का युद्ध रावी नदी पर, भरत कबीले गुरु वशिष्ठ वर्सेज आर्य प्लस अनार्य, पांच अनार्य, पांच आर्य, पांच अनार्य, गुरु विश्वामित्र। यहाँ एक तरफ गुरु वशिष्ठ, एक तरफ गुरु विश्वामित्र थे। तो दशराज का युद्ध हुआ था रावी नदी किनारे। इसका जिक्र किस मंडल में मिलता है कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अब हम लोग आते हैं फिर से उत्तर वैदिक काल की तरफ। उत्तर वैदिक काल की जो राजनीतिक संस्थाएं थी, यहाँ पे सभा समिति का महत्व कम हो गया था, विदत और गण यहाँ पे समाप्त हो गए थे। यज्ञों की शुरुआत हुई थी। किसकी? उत्तर वैदिक काल में यज्ञों की शुरुआत हुई थी। किसकी शुरुआत हुई थी? यज्ञों की शुरुआत हुई थी। जिसमें अगर यज्ञों की बात करें, उनके नाम की अगर हम बात करें, राजसूय यज्ञ। राजसूय यज्ञ क्या था? राज्याभिषेक हेतु सोमरस पिया जाता था। अगला था अश्वमेघ यज्ञ। शक्ति प्रदर्शन के लिए अश्वमेघ यज्ञ किया जाता था। और यज्ञ के बाद एक घोड़ा छोड़ा जाता था, घोड़ा जहां तक जाता वह क्षेत्र राजा का हो जाता, और यदि उस घोड़े को पकड़ता था तो उस राजा से युद्ध करना पड़ता था, तो उसे अश्वमेघ यज्ञ कहा जाता था। अगला यहां पे था, तो ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझ में आ रही है। अगला था वाजपेय। अगला क्या था? वाजपेय माने रथों की दौड़। वाजपेयी में क्या था? रथों की दौड़। फिर अग्निष्टम माने अग्नि की में पशु बलि, अग्नि में क्या? आग में पशु बलि। राजस्व माने बलपूर्वक वसूलने लगे थे। भू राजस्व कितना था? एक बटे सोलह। माने उत्तर वैदिक काल में जो राजस्व था वो बलपूर्वक वसूला जाता था और भू राजस्व एक बटे सोलह था। कितना था? एक बटे सोलह। पांचाल बहुत इंपॉर्टेंट है। पांचाल, पांचाल क्या था उस समय? पांचाल सर्वाधिक विकसित राज्य था। पांचाल क्या था? सर्वाधिक विकसित राज्य जो था वो पांचाल था। भरत कबीले के राजा सुदास के विजय ऋग्वेद में वर्णन है, और ये क्या था? दशराज युद्ध। तो दशराज युद्ध भरत कबीले के राजा सुदास की विजय कहां पर है? ऋग्वेद में है, यहीं पर आपके नोट्स में ही था, तो जिसको मैंने पढ़कर समझाने का, बताने का प्रयास किया था। अब हम इसके साथ हम इनके धार्मिक व्यवस्था की तरफ चलते हैं। कहां पे चलते हैं? धार्मिक व्यवस्था की तरफ। अब धार्मिक व्यवस्था में एक तरफ ऋग्वैदिक काल है, उत्तर दूसरी तरफ क्या है? उत्तर वैदिक काल है। तो सबसे पहले उपासना को देखते हैं। सबसे पहले उपासना, ऋग्वैदिक काल में अगर उपासना को देखें, यहां पे उपासना में भौतिक सुख, युद्ध में विजय, पुत्र की प्राप्ति, माने उपासना जो की जाती थी वो भौतिक सुख के लिए की जाती थी। किसके लिए? भौतिक सुख के लिए, वो युद्ध में विजय प्राप्ति के लिए, वो पुत्र की प्राप्ति के लिए। प्रार्थना जो था वो प्राथमिक था। यज्ञ कर्मकांड, कर्मकांड रहित थे। यज्ञ जो थे वो कर्मकांड रहित थे। वहीं उत्तर वैदिक काल की उपासना जो थी वो भी पुत्र प्राप्ति के लिए थी। पुत्री की प्राप्ति दुख का कारण था, माने पुत्री की प्राप्ति दुख का कारण था। मतलब उत्तर वैदिक काल में महिलाओं के प्रति भेदभाव शुरू हो गया था। उत्तर वैदिक काल में क्या था? महिलाओं के साथ भेदभाव शुरू हो गया था। यज्ञ यहां पे प्राथमिक था, वहां पे प्रार्थना प्राथमिक था ऋग्वैदिक काल में, और उत्तर वैदिक काल में यज्ञ प्राथमिक हो गया और ये कर्म कांड से युक्त हो गया। और पहले यज्ञ कर्मकांड रहित था, पहले यज्ञ में ऋग्वैदिक काल में महिलाएं भी हिस्सा लेती थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में महिलाएं हिस्सा नहीं ले रही हैं और कर्मकांड से युक्त यज्ञ हो गया था। ऋग्वैदिक काल में देवता की संख्या 33 थी। ऋग्वैदिक काल में कुल 33 देवता थे। लेकिन उत्तर वैदिक काल में देखें तो यहां पर इंद्र अग्नि का महत्व कम, पंचपति। अब आइए देखिए, इसको भी देखते हैं हम लोग, इसमें क्या-क्या चीजें हम लोग को मिलती हैं। पहले हम लोग ऋग्वैदिक काल को पूरा पढ़ लेते हैं ना, तब इधर चलेंगे तो चीजें और अच्छे से समझ में आएंगी। हम लोगों ने देखा कि देवता की संख्या 33 थी, जिसमें पृथ्वी, पृथ्वी, वायु, अंतरिक्ष, तीन तरह के देवता थे, पृथ्वी, वायु और अंतरिक्ष। पृथ्वी पर अग्नि, सोम, पृथ्वी, बृहस्पति, सरस्वती, माने पृथ्वी के जो प्रमुख देवता थे वो कौन-कौन थे? वो अग्नि, सोम, पृथ्वी, सरस्वती और बृहस्पति थे। सरस्वती और बृहस्पति जो थे ये देवताओं के पुरोहित थे। ये देवताओं क्या थे? पुरोहित थे। वहीं वायु देवता में अगर देखें, वायु में सूर्य, वरुण और विष्णु थे। अंतरिक्ष इंद्र, वायु और मारुत थे। अंतरिक्ष में कौन थे? इंद्र, वायु और मारुत थे। वहीं इंद्र जो थे, इंद्र वर्षा के देवता माने जाते। किसके देवता? वर्षा के देवता माने जाते थे। विश्व स्वामी माने जाते थे। पुरंदर में 250 सूक्त है। अब अग्नि की बात करें, अग्नि ईश्वर का मनुष्य के बीच मध्यस्थ था।
मध्यस्थ का अग्नि जो क्या था, ईश्वर और मनुष्य के बीच मध्यस्थ का काम करता था। इसमें देखिए 200 सूक्त थे, कितने? 200 सूक्त थे। वहीं अगर हम बात करें वरुण की, तो वरुण माने ऋतस्य गोपा, आदिति माने धरती की देवी, अरणी माने जंगल की देवी। तो आप इसे लिख सकते हैं, आप इसे स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, आपकी मर्जी। तो ये था ऋग्वैदिक काल की धार्मिक व्यवस्था। अब उत्तर वैदिक काल की धार्मिक व्यवस्था में देखते हैं, यहां पर इंद्र, देखिए यहां पर क्या था, उपासना मैंने बताया कि पुत्र की प्राप्ति के लिए उपासना होता था, यज्ञ प्राथमिक हो गया जो कर्मकांड से जुड़ा हुआ था। अब यहां पर पुत्र की प्राप्ति पर दुख होता था, महिला महिलाओं के प्रति भेदभाव शुरू हो गया। अब यहां पर हम लोग देखेंगे इंद्र का अग्नि, इंद्र व अग्नि का महत्व कम हो गया। अभी तक हम लोगों ने देखा कि ऋग्वैदिक काल में इंद्र इनके प्रमुख देवता थे, वर्षा के देवता थे, विश्व के स्वामी माने जाते थे। अग्नि ईश्वर के मनुष्य के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाता था। वही उत्तर वैदिक काल में इंद्र अग्नि का महत्व कम हो जाता है और प्रजापति को सृष्टि का निर्माता माना जाता है। प्रजापति को सृष्टि का निर्माता माना जाता है। किसको? प्रजापति को सृष्टि का निर्माता माना जाता है। अब आगे देखते हैं यहाँ पे रुद्र क्या थे? पशुओं के देवता, शिव के रूप में इनकी पूजा होती थी। रुद्र को पशुओं के देवता माना जाता था, शिव के रूप में इनकी पूजा होती थी। पूषण बहुत इंपॉर्टेंट है, शूद्रों के देवता कौन थे? पूषण थे। माने शूद्रों के जो देवता थे वो कौन थे? पूषण थे। अब देवताओं के पदानुक्रम क्या थे उत्तर वैदिक काल में? ब्रह्मा विष्णु महेश, पहले ब्रह्मा फिर विष्णु फिर महेश। अब कुछ दर्शन है जो आपकी परीक्षाओं में खूब ज्यादा पूछा जाता है, ध्यान दीजिएगा। सांख्य दर्शन कपिल मुनि, योग पतंजलि, न्याय गौतम, पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा अगर हम बात करें बादरायण और वैश्विक माने कणाद और उलुक, कणाद और उलुक है। ठीक है, चलिए हम और आगे चलते हैं। यहां तक अगर किसी को कोई डाउट हो तो पूछ सकता है सभी। तो अब हम लोगों ने देखा कि यहां तक हो गया। अब हम उनके आर्यों की उत्पत्ति के बारे में पढ़े। अच्छा, आर्यों की उत्पत्ति पढ़ लेंगे, उसके पहले अब हम लोग उन पर कुछ टॉपिक छोड़ रखा था, उसको भी लेकर आते हैं तब। अच्छा चलिए पहले हम लोग पढ़ लेते हैं आर्यों की उत्पत्ति। जब हम आर्यों की उत्पत्ति की बात करते हैं, देखिए कुछ महत्वपूर्ण चीजें हम लोग को यहाँ पढ़ने को मिलने वाली है। सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं आर्यों की जो उत्पत्ति के अलग अलग मानता है, सबकी क्या है, अपनी अपनी अलग अलग मानता है। उसमें सबसे जो प्रमुख है, सबसे जो प्रमुख माने जाते हैं मैक्स मूलर माने। देखो माने जाते हैं मैक्स मूलर। मैक्स मूलर का यह कहना था कि जो आर्य थे वो मध्य एशिया से लगभग 1500 ईसा पूर्व आए थे। कहां पे? मध्य एशिया से आए थे और 1500 ईसा पूर्व आए थे। जी सर्वाधिक मतलब सबसे ज्यादा मान्यता यही है, सर्वाधिक मान्यता यही किसकी? मैक्स मूलर की, कि जो आर्य थे वो कहाँ थे, उनकी उत्पत्ति वो मध्य एशिया थी। उसके बाद वीजी तिलक ये मानते थे आर्कटिक प्रदेश, माने बाल गंगाधर तिलक ये मानते थे कि ये आर्कटिक प्रदेश से आए हैं। वहीं विलियम जोन्स का मानना था कि आर्य यूरोप से आए हैं।
और स्वामी दयानंद जी थे, स्वामी दयानंद सरस्वती, इनका यह मानना था कि आर्य जो थे वो कहां से आए थे? तिब्बत से आए थे। डॉक्टर अविनाश चंद्र जी का मानना था ये सप्त सिंधु प्रदेश के थे। और पंडित गंगानाथ झा ये महर्षि प्रदेश मानते थे। डी एस त्रिवेदी ये देविका मुल्तान मानते थे। और बेर्नस्टीन मानते थे दक्षिण रूप से। तो ये इन सब की अलग अलग अपनी अपनी मान्यताएं थी कि आर्य कहां से आए थे। वैसे मैं आपसे अगर पूछूं कि आर्य कहां से आए थे तो आप इसका जवाब क्या देंगे? जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं या लाइव सेशन में देख रहे हैं, वो हमें कमेंट सेक्शन के बारे में जरूर बताएं। अब हम लोगों ने ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक काल में सभी अंतर को पढ़ लिया। अब हम इसके वैदिक साहित्य को पढ़ते हैं, क्योंकि वहां से परीक्षा में खूब सारे सवाल झोला भर भर के आते हैं। तो भैया झोला भर भर के आते हैं तो उनको हमें पढ़ना होगा, उन्हें भी हमें क्या करना होगा, तैयार करना होगा। शुरुआत में हम लोगों ने उसे ऊपर छोड़ दिया था, यूं कह सकते हैं हम लोगों ने उसे स्किप कर दिया था, लेकिन अब उसे हम लोग को पढ़ना है। चलिए अब हमारे सामने आ गया वैदिक साहित्य। तो सभी लोग तैयार हो जाएं वैदिक साहित्य के लिए पढ़ने के लिए। वैदिक साहित्य के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़ा सा उलझाने वाला है, लेकिन सुलझ जाएंगे तो कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा। अगर ये पूछ लिया जाए कि आर्यों का प्राचीनतम साहित्य क्या है तो आप क्या जवाब देंगे? आर्यों का प्राचीनतम साहित्य क्या है? जो लोग इस सेशन को पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं, वो जवाब जरूर देंगे। आर्यों का प्राचीनतम साहित्य मतलब आर्य का मतलब क्या था? देखिए, आर्य एक उत्तम व्यक्ति थे, और या वेद का मतलब होता है ज्ञान। आर्य का मतलब क्या? एक उत्तम व्यक्ति। और आर्यों का प्राचीनतम साहित्य क्या था? कमेंट करके बताइएगा। अगर अन्य नाम की बात करें, अन्य इसके नाम, तो यहां पर क्या होगा? अपरुषेत माने देवताओं के द्वारा रचित, माने जो अपरुषेत क्या था, इनकी आर्यों की जो साहित्य थी, अपरुषेत माने देवताओं द्वारा रचित, श्रुति माने श्रवण परंपरा द्वारा संरक्षण, किसके द्वारा? श्रवण परंपरा द्वारा। ठीक, तो ये ऋग्वेद थी। अगर माना जाए तो इनकी प्राचीनतम जो साहित्य है वो क्या है हमारा? ऋग्वेद है। श्रवण परंपरा द्वारा संरक्षण। और अपरुषेत माने ये कहा जाता है देवताओं ने लिखा है, और बाद में क्या था? श्रवण परंपरा द्वारा। विश्व में पहली लिखित जो ग्रंथ है, विश्व में पहली लिखित जो ग्रंथ मानी जाती है वो ऋग्वेद मानी जाती है। प्रारंभ में एक से दूसरे पढ़ते थे, सुनते थे, याद करते थे, बाद में इसे लिखा गया। जो हमने इतिहास पढ़ाते समय सीरीज में मैंने उसके बारे में विस्तृत रूप से आप लोग को पढ़ाया, बताया और समझाया है। अब हम देखते हैं वेद। वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, पुरोहित और उपवेद। तो वेद क्या है, ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, पुरोहित क्या है और इसकी उपवेद क्या है। उपवेद माने रचना का, परीक्षा में खूब ज्यादा पूछा जाता है, इसलिए इसको लिख लीजिए, रट लीजिए, याद कर लीजिए। अब यहां पर हम देखेंगे ऋग्वेद। तो जो ऋग्वेद था ना, इसमें ब्राह्मण ग्रंथ क्या थी? कौशिकी और ऐतरेय। बहुत ज्यादा पूछा जाता है कौशिकी और ऐतरेय, इसकी ब्राह्मण ग्रंथ है। और इसकी पुरोहित क्या है? होत्र इसकी पुरोहित है। होत्र क्या है? इसके पुरोहित है। और इसके उपवेद क्या है? इसका उपवेद क्या है? आयुर्वेद धन्वंतरी। आयुर्वेद धन्वंतरी है। ये एक चिकित्सा शास्त्र भी है। धन्वंतरी क्या है?
जो आयुर्वेद थी, आयुर्वेदिक चिकित्सा शास्त्र किताब की रचना का नाम था। और रचनाकार मतलब इसका जो उपवेद है, ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है, आयुर्वेद। और रचनाकार कौन है इसके? धन्वंतरी। माने आयुर्वेद के रचनाकार कौन है? धन्वंतरी है। ठीक, इसमें अस्तो मा सदगमय, एकम सत विप्रा, एकम सत विप्रा बहुधा वदंती, तो ये आपको पढ़ने को यहां मिलते हैं। लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं कि ऋग्वेद को फिर से अच्छे से पढ़ने और समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे। अब ऋग्वेद में देखिए, पहला श्लोक अग्नि, पहला श्लोक क्या है? अग्नि। कुल उसमें 10,580 श्लोक हैं। माने ऋग्वेद में कुल 10,580 श्लोक हैं। कितने? 10,580 श्लोक हैं, जिसमें से पहला श्लोक क्या है? अग्नि। वो सबसे ज्यादा इंद्र को लिए 250 श्लोक है। इंद्र के लिए कितने श्लोक है? 250। और पहला श्लोक इसके लिए अग्नि, और सब 1028 सूक्त है। त्रयी वेद क्या होता है? वेद त्रयी कितने लोग जानते हैं? वेद त्रयी के बारे में, वेद त्रयी के बारे में कितने लोग जानते हैं? यजुर्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है। अब आइए हम गोत्र मंडल देखते हैं। ऋग्वेद के गोत्र मंडल, ऋग्वेद का गोत्र मंडल वो आपके सामने है। अब अगर इसे गोत्र मंडल की बात करें तो देखिए दूसरा से लेकर हम पहले सातवें, नौवें, दसवें तक पढ़ेंगे, तो सबसे उसके बाद पहला भी पढ़ेंगे। ऐसा नहीं कि पहला छूट जाएगा, सारे हम लोग को पढ़ना है, कोई भी हमारा छूटेगा नहीं। अगर कोई कह रहा है कि हमारा कोई छोड़ेगा, कुछ नहीं छूटना है। अब देखिए इसमें क्या है, दूसरा मंडल, दूसरा मंडल क्या है? ग्रमसन ग्रीष्मद है, ग्रीष्मद हो गया। पांचवा मंडल, चौथा मंडल पहले ना, पांचवा मंडल, दूसरा मंडल और पांचवा अत्रि है, पांचवा मंडल अत्रि है, चौथा मंडल क्या है? वामदेव है, आठवां मंडल ऋषि कर्ण है, तीसरा मंडल विश्वामित्र है। इसमें प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र तीसरे मंडल में। और गायत्री मंत्र किस मंडल, किस वेद में है? ऋग्वेद में परीक्षा में पूछा जाता है। छठे मंडल में ऋषि भारद्वाज, सातवें मंडल में राजा भरत, सातवां मंडल जो है राजा भरत, जिसमें प्रसिद्ध दशराज युद्ध का वर्णन है ऋषि वशिष्ठ। नौवां मंडल जो है देवताओं सोम को समर्पित है। ठीक, सप्तऋषि। दसवां मंडल क्या है? पुरुष सूक्त है। पहली लाइन चार वर्णों का उल्लेख है, माने दसवें मंडल में पुरुष सूक्त है और पहले, पहली बार, सॉरी, पहली बार चार वर्णों का उल्लेख मिलता है।
पुरुषोक्त है पहली बार ऋग्वेद में चार वर्णों का उल्लेख मिलता है। कौन कौन कमेंट कर बताइएगा, ऊपर अभी मैंने पढ़ा रखा था आपको। अब देखें तो अगर छठे मंडल की बात करें, इसमें कुछ शाखाएं जैसे हैं, क्या है शाखाएं, क्या है? संखायन है, शौकत है और बास्कल है। इसमें मंडुकायन है और असलायन है। अब इसकी लिपि क्या है, आइए कुछ और महत्वपूर्ण चीजें देख लेते हैं। कुछ प्रमुख महिला संत, ये पूछा था ऊपर मैंने भी पढ़ाया था। कुछ प्रमुख महिला संत जिसमें अपाला है, जिसमें क्या क्या है आपकी, जो पूछा जाता है परीक्षा में, कई बार आपके पूछ लिया गया, इसलिए मैं चाहूंगा कि आप लोग याद भी करके रखें। अगर आप नहीं याद करके रखेंगे तो फिर समस्या आपके लिए होनी है, मेरे लिए नहीं, ठीक है। तो जो लोग वीडियो को देख रहे हैं ये उनके लिए है। इसमें महिलाओं में अगर हम देखें, संत अपाला है, घोषा है, लोपामुद्रा है। पहले स्तूप शब्द का, पहले स्तूप शब्द का प्रयोग ऋषभ देव का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद की जो लिपि थी वो ब्राह्मी लिपि थी और भाषा संस्कृत थी। कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है और आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है कि इसकी जो लिपि थी ना वो ब्राह्मी लिपि थी ऋग्वेद की, और इसकी जो भाषा थी वो संस्कृत थी। तो ऊपर हम लोगों ने, आप लोगों ने पूरी तरह से पढ़ लिया ऋग्वेद को, जहां से परीक्षाओं में सवाल बन सकते थे। अगला जो है आपके सामने यजुर्वेद। अगला कौन सा पढ़ेंगे? यजुर्वेद। अब यजुर्वेद जब पढ़ेंगे तो ये देखिएगा, वेद के बाद हमें क्या पढ़ना, ब्राह्मण ग्रंथ, पुरोहित और उपवेद। तो यहां पर यजुर्वेद का तैतरी है, यजुर्वेद का क्या है, तैतरी है, अर्धवर्यु और धनुवेद विश्वामित्र जिसके क्या है, उपवेद धनुवेद है, और विश्वामित्र क्या है, रचनाकार है। ध्यान दीजिएगा, फिर से मैं ऊपर दिखा दूं आपको, ये क्रम है, ब्राह्मण ग्रंथ और पुरोहित, इनका ब्राह्मण ग्रंथ हो गया, ये पुरोहित हो गया। अब देखिए यजुर्वेद क्या है, इसमें कठोपनिषद, कैथा और श्वेता, श्वेताश्वर, ये तैतरी। धनुर्वेद क्या है, युद्ध कला। धनुर्वेद क्या है, युद्ध कला। अब देखिए शतपथ सबसे पुराना है, पुनर्जन्म का सिद्धांत शतपथ में मिलता है। किसमें मिलता है? शतपथ में मिलता है। बृहदारण्यक शतपथ सबसे पुराना है। दूसरी बात यह क्या है, इस और जाबालोपनिषद यज्ञ की विधियों का वर्णन गद्य तथा अंशतः पद्य में, माने गद्य और अंशतः पद्य में ये कौन सा, यजुर्वेद।
उसके बाद आता है अगला सामवेद। सामवेद में देखिए ये केन है, पंचविश जैमिनी, उद्गाता 1010 मंत्र और गंधर्ववेद जो भरत मुनि, नारद मुनि। गंधर्ववेद क्या है? नारद मुनि। माने गंधर्ववेद क्या है? कला और संगीत, कला और संगीत का। अब इसमें देखिएगा संगीत की प्राचीनतम पुस्तक है, मतलब यहां पे ध्यान दीजिएगा कि संगीत की सबसे पुरानी पुस्तक की अगर हम बात करें या जनक कहा जाए तो सामवेद को कहा जाता है। ये सिर्फ 75 नए, एक, एक हजार दस मंत्र, इसमें 75 मंत्र क्या है नए, बाकी सब पुराने हैं। छांदोग्य है ये। अब अथर्ववेद, अगला क्या है? अथर्ववेद, चौथा वेद। प्रश्न मुंडको मांडुक्य, रचनाकार अथवा अग्निरस। अच्छा, अथर्ववेद गोपथ ब्रह्मा, शिल्पवेद विश्वकर्मा। शिल्पवेद इसका उपवेद है और विश्वकर्मा क्या है इसके रचनाकार है शिल्पवेद के। अब यहां रचनाकार में क्या है? अथवा अग्निरस, माने अथवा अग्निरस ब्रह्मवेद अनार्य। इसमें तंत्र मंत्र जादू टोना का समावेश है, माने अथर्ववेद में जादू टोने वाला वेद कहा जाता है। वेद त्रयी में लेकिन शामिल है, ये वेद त्रयी में इस वेद को शामिल नहीं किया गया, इंपॉर्टेंट ऊपर मैंने भी पढ़ाया था। काशी राज्य का प्राचीनतम उल्लेख, काशी राज्य का प्राचीनतम उल्लेख अथर्ववेद में है। प्रजापति की दो पुत्रियां सभा और समिति का उल्लेख किसमें है? अथर्ववेद में। किसमें है? अथर्ववेद में। तो इस प्रकार हम लोगों ने वेद, चारों वेद को पढ़ लिया और समझ लिया। उम्मीद करते हैं इस सेशन को हम और आगे लेकर चलने का मतलब यहां पर हम लोग क्या देखा, बौद्ध वैदिक साहित्य देख लिया। अरण्यक क्या है? रचना एवं अध्ययन। जो उस समय रचनाएं होती थी वो कहां होती थी? वो जंगल में होती थी। रचना और अध्ययन होता था जंगलों में। अरण्यक, वेदांत माने वेदों का अंतिम भाग जो था वेदांत कहलाता था। अरण्यक में कर्मकांडों और यज्ञों, यज्ञों का वर्णन था। जन्म, मृत्यु चक्र, इनकी जो जटिलता थी ये अरण्यक में मिलती है। क्या क्या है? जन्म, मृत्यु, आत्मा, जो आत्मा की जटिलता थी ये किसमें मिलती है? अरण्यक में मिलती है। इसी में उपनिषद भी आता है, मतलब ब्रह्म विद्या। उपनिषद माने एक तरह से कह सकते हैं ब्रह्म विद्या, गुरु के समीप सीख, गुरु के समीप बैठकर सीखी गई विद्या उपनिषद थी। भारतीय दर्शन का आधार है, भारतीय दर्शन के आधार है। वैदिक साहित्य का अंतिम भाग वेदांत है। वैदिक साहित्य का अंतिम भाग वेदांत है, माने वेदों का, वेदों का अंतिम भाग, माने वैदिक साहित्य का अंतिम भाग वेदांत कहलाता है। आइए कुछ अन्य तथ्यों की तरफ चलें। तमसो मा ज्योतिर्गमय, ये कहां पर है? बृहदारण्यक में है।
कुछ उपनिषद को हम लोग यहाँ पढ़ लेते हैं। वैसे कुल 108 उपनिषद है। उपनिषद की संख्या कितनी है? 108। ये परीक्षा में पूछ लिया जाता है कुल उपनिषद कितने हैं? 108। आइए अब हम लोग कुछ अध्ययन के दृष्टिकोण से देख लेते हैं। मुक्तिका समूह 108, माने उपनिषद की संख्या कितनी है? 108 है, जिन्हें मुक्तिका समूह कहते हैं। सत्यमेव जयते कहां से लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया है। कहां से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। यहां पर मुंडकोपनिषद में ब्राह्मणवादी कर्मकांडों की आलोचना की गई है। माने मुंडकोपनिषद में ही ब्राह्मणवादी कर्मकांडों की आलोचना की गई है। युद्ध की तुलना टूटे हुए नाव से, माने युद्ध की तुलना टूटे हुए नाव से की गई है। यह भी परीक्षाओं में खूब झोला भर भर के पूछे जाते हैं। आगे है कठोपनिषद। कठोपनिषद में क्या है? यम नचिकेता का संवाद है। यह कृष्ण यजुर्वेद का भाग है। यम नचिकेता का संवाद किसमें? कठोपनिषद उपनिषद में। यह परीक्षा में पूछे जाते हैं। जबोलोनिषद क्या है? जबोलोनिषद चार आश्रमों का वर्णन, संन्यास पर इस पर अधिक बल दिया गया है। किसमें? जबोलोनिषद पर। छंदोग्य उपनिषद है। अगला क्या है? छंदोग्य उपनिषद। छंदोग्य उपनिषद में क्या है? पुनर्जन्म पर जोर दिया। किस पर दिया गया है? पुनर्जन्म पर यहां पे जोर दिया गया है। और इसमें सत्य काम, सत्य काम पर बल दिया गया है। यहां देखिएगा, सत्य काम, जाबाल की कथा, जाबाल की कथा किसमें है? छंदोग्य उपनिषद में। अनब्याही मां, अनब्याही मां, जबाल कथा क्या है? अनब्याही मां। छंदोग्य उपनिषद में तीन आश्रम का वर्णन है। कितने? तीन आश्रम का वर्णन है। तीन आश्रम का इसमें वर्णन हुआ, याद रखिएगा। अब है एक और श्वेतांबर, एक है श्वेता, श्वेताश्वर, श्वेताश्वर उपनिषद, श्वेताश्वर उपनिषद। पहली बार मोक्ष की चर्चा, पहली बार मोक्ष की चर्चा सफेद घोड़ा पद्य में लिखित है। ये, ये श्वेताश्वर जो उपनिषद है ये पद्य में लिखा गया। किसमें? पद्य में लिखा गया है। अब हम लोग और आगे चल रहे हैं। अब हम लोग यहां पर देखेंगे वेदांग। ये वेदांग क्या है? वेदांग को पढ़ने वाले उपाध्याय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? उपाध्याय। और चारों वेदों को जानने वाले चतुर्वेदी।
वेदांग में क्या है? माने वेदों के अर्थ को समझने के लिए इसकी रचना की गई वेदांग की। माने किसको? वेदों की रचना को समझने के लिए वेदांग की रचना की गई, जिनकी संख्या कितनी है? छह। ये परीक्षा में पूछे जाते हैं। सिक्कोवानी से छांजा। वेदांग में शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिषी। तो यहां पर हम लोगों ने देखा और पढ़ा महापुराण। देखिए महापुराण है, महापुराण टोटल 18 पुराण है। इसमें राजाओं की वंशावली है, इसमें राजाओं की वंशावली है। पूछा जाता है पांचवां वेद किसे कहते हैं, तो महापुराण को ही पांचवां वेद कहते हैं। महापुराण को ही पांचवां वेद कहा जाता है। किसे? महापुराण को पांचवां वेद कहा जाता है। किसको? महापुराण को। और कुल पुराण की संख्या 18, जो पुराने को नया बनाता है। अग्नि पुराण, गणेश पूजा व तांत्रिक पद्धति, जो तांत्रिक पद्धति है वो किसमें है? गणेश पुराण में है। किसमें है? गणेश पुराण में सबसे ज्यादा क्या है? सॉरी, अग्नि पुराण में। अग्नि पुराण, अग्नि पुराण में गणेश पूजा और तांत्रिक पद्धति, माने गणेश जी की पूजा करना और तांत्रिक पद्धति जो है वो किसमें है? अग्नि पुराण में। मत्स्य पुराण सबसे पुराना पुराण कौन सा? मत्स्य पुराण। सबसे प्रमाणित पुराण जो है वो मत्स्य पुराण। विष्णु भगवान के 10 अवतारों का जो वर्णन है वो भी मत्स्य पुराण में है। आंध्र सातवाहन से संबंधित ये महापुराण है। महापुराण को देखिए लोमहर्ष और उग्र सपा के नाम से भी जानते हैं और ये पांचवां वेद कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। गरुड़ पुराण, नरक में दी जाने वाली सजाओं का वर्णन, माने नरक में क्या होता है ये गरुड़ पुराण में बताया गया है। विष्णु पुराण में मौर्य वंश, वायु पुराण में गुप्त वंश का जिक्र। ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसे लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, बाकी आपकी मर्जी। मैं यही कहूंगा इन पूरे तथ्यों को पढ़िए, समझिए और स्क्रीनशॉट करिए। देख लीजिए आपके काम की है, आप इसे स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, इसे लिख सकते हैं और समझ सकते हैं। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं महाकाव्यों की तरफ। हम महाकाव्य की बात करें तो महाकाव्य क्या है? महाभारत सबसे बड़ा महाकाव्य है जिसमें 18 पर्व है। कितने हैं? 18 पर्व। देखिए, और नोट्स के लिए कुछ लोग मैसेज कर, देखिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं।
मेरी क्लासेज आपके लिए निःशुल्क हैं और सभी के लिए देश हित में, राष्ट्र हित में। आप चाहें तो एनसीईआरटी की भी नोट्स पूरा प्राप्त कर सकते हैं। एनसीईआरटी कंप्लीटेड इतिहास साथ सभी विषय की है, छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में आपको उपलब्ध है। इन नंबर पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं या E-Learning With Durgesh का ऐप है, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से मिल जाएगी। लेकिन मेरी निःशुल्क क्लासेज जो होती है किसी के माध्यम से पहुंच सकती है, आपको एक प्लेटफॉर्म है उस माध्यम से मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं देश हित में, राष्ट्र हित में, ताकि आप लोग कुछ बेहतर करते रहें और आगे बढ़ते रहें, सिलेक्शन के करीब पहुंचते रहें। ठीक है, अब हमने देखा कि महाभारत सबसे बड़ा महाकाव्य जिसमें अठारह पर्व है, इसका नाम क्या है? जय संहिता। इसे और एक नाम से जानते हैं, शस्त्र शास्त्री संहिता के नाम से भी इसे जाना जाता है। आप लिख लीजिएगा जय संहिता के अलावा। महर्षि व्यास ने लिखा है। भगवत गीता जानते हैं अठारह अध्याय है। भगवत गीता में कितने अध्याय है? अठारह अध्याय है। अब इसी में आपको मिलता है रामायण। इसे चतुर्विंशति और सहस्त्र संहिता भी कहा जाता है। इसे आदिकाव्य कहा जाता है। रामायण को ही आदिकाव्य कहा जाता है, जिसकी रचना वाल्मीकि महर्षि ने, महर्षि वाल्मीकि ने पंद्रह सौ ईसा पूर्व में की थी। इसमें कुल सात कांड विभाजित है। कितने कांड? सात कांड में ये विभाजित है। तो यहां तक अगर आप लोगों ने पढ़ लिया है तो जरा बताइए कि ये सेशन आपके लिए कितना लगा बेहतर, क्योंकि यहां पर हमने ये कोशिश की है इतिहास को सभी तथ्यों को, प्रमाणों को पढ़ने का, जहां से परीक्षाओं में सीधे सीधे सवाल पूछे जाते हैं। ये एक ऐसी वीडियो लेक्चर की सीरीज है जहां पर कम समय में आप ज्यादा तैयारी कर सकते हैं और हमेशा ये कोशिश करनी है कि आप इन नोट्स के माध्यम से पूरा एक डायग्राम बना हुआ है, देख रहे हैं माइंड मैप कॉन्सेप्ट है, ये तभी समझ में आएगा जब तथ्यों को पढ़ेंगे, जब तथ्यों को समझेंगे, ऐसे आपको समझ में नहीं आने वाला है। और आप लोग अगर अभी तक टेलीग्राम पर नहीं जुड़े तो टेलीग्राम पर आज ही दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर भी जुड़ सकते हैं। सभी लोग जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं टेलीग्राम पर, इस वीडियो को सभी को शेयर जरूर करिएगा। अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर चैनल पर बने रहेगा। अभी हम लोग आगे भी पढ़ते रहेंगे, आप लोग भागिएगा नहीं क्योंकि ये सीरीज अभी खत्म नहीं हुई है। आज के सीरीज में हम लोग छठी शताब्दी ईसा पूर्व का भारत पढ़ेंगे, जिसमें दो प्रमुख धर्मों को पढ़ना है, बौद्ध धर्म और जैन धर्म। बौद्ध धर्म जैन धर्म से खूब सारे झोला भर भर के प्रश्न आते हैं और हम ये कोशिश करेंगे उस सेशन में कंप्लीट इस को पूरी तरह से पढ़ लिया जाए और पूरी तरह से समझ लिया जाए, ताकि यहां से इसके बाहर आपके परीक्षाओं में सवाल ना पूछे जाए। अब हम लोग यहां से पढ़ेंगे छठी शताब्दी, मतलब छठी सदी, और छठी सदी में हम लोग को पढ़ना क्या है, बीसी माने छठी शताब्दी ईसा पूर्व भारत। इसमें दो प्रमुख धर्म हैं जो हमें पढ़ना है, अध्ययन करना है, जिसमें हमारा है बौद्ध धर्म और जैन धर्म।
इधर हमारा बौद्ध धर्म है, इधर हमारा जैन धर्म है। अब संबंध अगर देखें तो बौद्ध धर्म का संबंध गौतम बुद्ध से है। किससे है? गौतम बुद्ध। अच्छा, पहले बौद्ध धर्म को थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद जैन धर्म पर। दोनों का अंतर है ताकि समझना आपके लिए आसान हो, दोनों में क्या संबंध है और परीक्षा में किस तरह से लिख सकते हैं, कर सकते हैं, लिखित परीक्षा हुई, ऑब्जेक्टिव हुई या आजकल कूट वाले सवाल हैं, दोनों में आप संबंध बना पाएंगे। तो बौद्ध धर्म के अगर संस्थापक की बात की जाए तो गौतम बुद्ध जी हैं, जिनका पूर्व नाम सिद्धार्थ था। इन्हें लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। इन्हें क्या कहा जाता है? लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है। इनका जन्म पांच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में इनकी मृत्यु हुई थी। इनका जो जन्म हुआ था लुम्बिनी, नेपाल में। वंश की बात करें तो माता माया देवी, वंश में क्या है? माता माया देवी, पिता शुद्धोधन, पत्नी इनकी यशोधरा और पुत्र राहुल थे। तो इनका छोटा सा सामान्य परिचय। इनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था। उस समय लुम्बिनी कहां पे था? आज का नेपाल, तब का क्या था कमेंट करके बताइएगा। इन्होंने जो गृह त्याग किया उसे किस नाम से जाना जाता है, कोई बता सकता है? सामने लिखा है महाविनिष्क्रि महाभिनिष्क्रमण, जिसमें कुल उनतीस, जिसका चिन्ह था घोड़ा। इसका चिन्ह क्या था? घोड़ा। महाभिनिष्क्रमण गृह त्याग का जो समय था उनतीस वर्ष की उम्र में। कितने वर्ष की उम्र में? उनतीस वर्ष की उम्र में। चिन्ह क्या था? घोड़ा। अगला क्या है? ज्ञान की प्राप्ति। गृह त्याग हो गया, ज्ञान की प्राप्ति। ज्ञान की जो प्राप्ति है निर्वाण कहलाई। और कहां पर हुआ ज्ञान प्राप्ति निर्वाण इनको? बोध गया। बोध गया आज कहां है? बिहार में। और किस वृक्ष के नीचे? बोधि वृक्ष, माने पीपल का वृक्ष। किस वृक्ष? पीपल का वृक्ष, बोधि वृक्ष कहा जाता है। इनका जो पहला उपदेश था, प्रथम उपदेश धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जाना जाता है। धर्म चक्र परिवर्तन सारनाथ में। कहां पे? सारनाथ, वाराणसी, यूपी। चिन्ह क्या था? चक्र। चिन्ह क्या था? चक्र। मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा गया, महापरिनिर्वाण कहा गया। और कुशीनगर में चिन्ह क्या था? स्तूप। तो इनके चार क्रम थे। महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण घोड़ा था, निर्माण, धर्मचक्र और महापरिनिर्वाण।
ये चारों आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं जो बौद्ध धर्म से संबंधित थे। अब हम आगे देखें जैन धर्म। जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव थे। कौन थे? पहले संस्थापक ऋषभदेव थे, जिनका चिन्ह क्या था? बैल। प्रतीक चिन्ह क्या था? बैल। परीक्षा में पूछा जाता है। उन्नीसवां मल्लिकानाथ, जिनका चिन्ह क्या था? कलश। उन्नीसवें कौन थे? मल्लिकानाथ, जिनका चिन्ह था कलश। यहां पे स्त्री श्वेतांबर और पुरुष दिगंबर। तेईसवें पार्श्वनाथ परीक्षा पूछा जाता है। पार्श्वनाथ पहले ऐतिहासिक हैं। चौबीसवें महावीर स्वामी, महावीर जैन वर्धमान। वास्तविक संस्थापक महावीर जैन को माना जाता है, जैन धर्म का। वर्धमान इनका वास्तविक नाम था। इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो सिंह था, शेर था। कुंड, कुंडाग्राम में इनका जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व और चार सौ उनसठ ईसा पूर्व इनकी मृत्यु हुई थी। इनके पिता सिद्धार्थ, माता त्रिशला। इनकी जो मृत्यु हुई थी वो पावापुरी में और पत्नी यशोदा। तो ये आपके सामने जैन धर्म और बौद्ध धर्म का डिफरेंस है। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास कर ले, जो लोग भी सेशन को पढ़ रहे हैं या देख रहे हैं, क्योंकि इसके बाद अब हम लोग इसके साथ इनकी प्रमुख शिक्षा पर चलेंगे। एक तरफ जैन धर्म, मतलब एक तरफ बौद्ध धर्म है, एक तरफ जैन धर्म है। सबसे पहले हम बौद्ध धर्म की देखते हैं शिक्षा क्या है। चार आर्य सत्य हैं बौद्ध धर्म के, चार आर्य सत्य हैं। कौन कौन? पहला दुख, मतलब दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, दुख का निरोध, गामिनी प्रतिपदा। तो हमने देखा कि चार आर्य सत्य थे, दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, दुख निरोध। ये चार शिक्षाएं थी इनकी, हम लोग देख लीजिए यहां पर है दुख निरोध ज्ञानी प्रतिपदा, जिसे अष्टांगिक मार्ग आगे उसे समझाया गया, बताया गया कैसे इसे बाहर निकले। वहीं जैन धर्म की बात करें तो पांच महाव्रत हैं। यहां चार आर्य सत्य हैं, इनके कितने? चार आर्य सत्य हैं और यहां पर पांच महाव्रत है, परीक्षा में पूछे जाते हैं। पांच महाव्रत जो है ये पार्श्वनाथ के समय थे। कितने? चार जो थे पार्श्वनाथ के समय थे और पांचवा जो है महावीर स्वामी के समय हुआ था। वो पांच महाव्रत कौन से हैं? सत्य, अहिंसा, अस्तेय माने चोरी नहीं करना है, अपरिग्रह। ये चार जो थे ना, कौन कौन? सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह, ये पार्श्वनाथ के समय थे। और पांचवा जो ब्रह्मचर्य था ये महावीर स्वामी के समय से हुआ था, जो चौबीसवें थे, तीर्थंकर थे।
यहां तो समझ में आ गया, पांच महाव्रत, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह और ब्रह्मचर्य, और चार आर्य सत्य है, दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। अब अष्टांगिक मार्ग, अष्टांगिक मार्ग क्या है? बौद्ध धर्म में अष्टांगिक मार्ग है, आठ मार्ग है। सम्यक दृष्टि, सम्यक, सम्यक दृष्टि का मतलब होगा ज्ञान आपका, सम्यक दृष्टि, संकल्प, वाणी, कर्मांत, आचरण, आजीव माने नियम, व्यायाम, स्मृति, समाधि माने एकाग्रता। माने अष्टांगिक मार्ग क्या है? सम्यक दृष्टि जिसे ज्ञान कहा जाता है, संकल्प, वाणी, कर्मांत माने आचरण, आजीव, नियम, व्यायाम, स्मृति, समाधि, एकाग्रता। तो ये अष्टांगिक मार्ग है। वहीं जैन धर्म में त्रिरत्न की मान्यता है। कितने? त्रिरत्न की मान्यता है, जिसमें सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण। वहां अष्टांगिक मार्ग है, यहाँ पे त्रिरत्न की मान्यता है। क्या क्या? सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण। अब आगे देखते हैं, यहां पे कह रहा है बौद्ध धर्म में ईश्वर नहीं है, आत्मा नहीं है। माने बौद्ध धर्म ईश्वर नहीं मानता, आत्मा नहीं मानता। पुनर्जन्म की मान्यता माने गुणों का पुनर्जन्म होता है, माने पुनर्जन्म की मान्यता माने गुणों का पुनर्जन्म होता है। वही जैन धर्म में ईश्वर नहीं है। जैन धर्म क्या है? ईश्वर नहीं है, आत्मा है, अनेकात्मावादी। अनेकात्मावादी माने ईश्वर नहीं है, वो मानते ईश्वर नहीं है। जैन धर्म मानता ईश्वर नहीं है, बौद्ध धर्म मानता ईश्वर नहीं है। वहां कहते आत्मा नहीं है, बौद्ध धर्म में आत्मा नहीं है, लेकिन जैन धर्म में माना जाता है आत्मा है, अनेकात्मावादी है। तो यहां पर हम लोगों ने ये दो पहला डिफरेंस देख लिया जो आपके लिए महत्वपूर्ण था। अब बौद्ध धर्म में देखें, सृष्टि नश्वर है। बौद्ध धर्म क्या है? सृष्टि नश्वर है। नास्तिक दर्शन, मध्यम मार्ग में विश्वास, माने सृष्टि नश्वर है, नास्तिक दर्शन, मध्यम मार्ग में विश्वास। कौन? बौद्ध धर्म। वहीं जैन धर्म में हम देखें तो सृष्टि यहां नश्वर है या शाश्वत है, यहां नास्तिक दर्शन है, यहाँ ज्ञान के सापेक्षता का सिद्धांत है, माने संभावनावादी है, स्यादवाद जिसे कहा जाता है। तो यहाँ पे दोनों मंत्र है। बौद्ध धर्म में सृष्टि नश्वर है, जैन धर्म में सृष्टि शाश्वत है, जैन धर्म में नास्तिक दर्शन है, बौद्ध धर्म में ज्ञान के सापेक्षता का सिद्धांत दिया गया, जिसे संभावनावादी या जिसे हम शायदवाद कहा जाता है, और वहीं ये मध्यम मार्ग में विश्वास करते हैं बौद्ध धर्म में। आगे अगर हम लोग देखें, बौद्ध धर्म में निर्वाण माने ज्ञान की प्राप्ति इसी जीवन में की जा सकती है। निर्वाण माने ज्ञान की प्राप्ति इसी जीवन में की जा सकती है। माने निर्वाण में कहा गया है कि ज्ञान की प्राप्ति इसी जीवन में की जाती है, की जा सकती है। दीपक का बुझ जाना तृष्णा का अंत, दीपक का बुझ जाना तृष्णा का अंत हो गया। वहीं अगर हम जैन धर्म की बात करें तो कैवल्य क्या है? कैवल्य सर्वोच्च ज्ञान की प्राप्ति। कैवल्य क्या है? सर्वोच्च ज्ञान की प्राप्ति इसी जीवन में प्राप्त करना। माने दोनों ये मानते हैं कि इसी जीवन में आपको ज्ञान की प्राप्ति करनी है, लेकिन हमें सर्वोच्च ज्ञान की प्राप्ति करनी है। प्राप्त करने वाला क्या कहलाता है? केवलीन कहलाता है। क्या कहलाता है? केवलीन। कैवल्य ज्ञान माने सर्वोच्च ज्ञान की जो प्राप्ति कर लेता है उसे क्या कहते हैं? केवलीन कहते हैं। क्या कहते हैं? केवलीन कहते हैं। तो इस प्रकार हम लोगों ने जैन धर्म और बौद्ध धर्म में कुछ प्रमुख अंतर जो थे वो देख लिए और पढ़ लिए। और आगे चले, त्रिरत्न। त्रिरत्न क्या है? जो त्रिरत्न है ये हमारा जैन बौद्ध धर्म है, जिसमें बुद्ध, धम्म और संघ। धम्म सिद्धांत है और संघ उसमें मेन महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसमें क्या है? बुद्ध पूर्णिमा, बुद्ध पूर्णिमा ने वैशाख पूर्णिमा, बुद्ध का जन्म हुआ, ज्ञान की प्राप्ति हुई, महापरिनिर्वाण। माने बुद्ध पूर्णिमा जिसे कहा जाता है, माने वैशाख पूर्णिमा को ही बुद्ध का जन्म हुआ, ज्ञान की प्राप्ति हुई और महापरिनिर्वाण। त्रिरत्न परीक्षा में पूछता है बुद्ध, धम्म और संघ। ये क्या है? बुद्ध धर्म संबंधित है। आगे अगर हम देखेंगे तीन और शब्दावलियां हैं जैन धर्म में। आश्रव माने जीव सांसारिक कर्म की ओर आकर्षित, संवर माने जीव का कर्म से विच्छेद, निर्जरा जीव में पहले से मौजूद कर्म को निकालना, माने जीव में पहले से मौजूद कर्म को निकालना क्या है? निर्जरा। जिसे संथारा, संलेखना और काया कलेश। ये कैसे? उपवास के द्वारा शरीर त्याग करना। निर्जरा माने जीव में पहले से मौजूद कर्म को निकालने के लिए संथारा, संलेखना और काया क्लेश। ये क्या है? ये उपवास के द्वारा और शरीर को त्याग करके। अब हम देखते हैं इन धर्मों का भी विभाजन हुआ। एक तरफ देखेंगे जैन धर्म का विभाजन कैसे हुआ और दूसरी तरफ देखेंगे, एक तरफ बौद्ध धर्म का, तो दूसरी तरफ क्या देखेंगे? जैन धर्म का विभाजन। तो बौद्ध धर्म का विभाजन दो भागों में होता है, जिसे हम हीनयान और महायान कहते हैं। हीनयान और महायान में हुआ। तो जो ये दोनों विभाजन हुए थे, इनमें हम लोग को क्या-क्या चीजें पढ़नी है।
दोनों में क्या समानता है? तो हीनयान और महायान में दोनों में बुद्ध हीनयान में महापुरुष थे, वहीं महायान में बुद्ध देवता थे। हीनयान में बुद्ध का प्रतीक है और महायान में मूर्ति पूजा, अवतार, बोधिसत्व। हीनयान में कहा जाता है स्वयं के प्रयत्नों से पर बल, स्वयं के प्रयत्नों पर बल। वहीं महायान में गुणों के स्थानांतरण पर बल। हीनयान पाली भाषा और महायान संस्कृत भाषा। ये कुछ ऐसे की पॉइंट है जो अंतर भी है और परीक्षा के लिए उपयोगी भी है। एक सवाल मेरा है, वैसे मैं आगे जरूर बताऊंगा कि बौद्ध धर्म का विभाजन कब हुआ था और क्यों हुआ था। इसका जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से जरूर दीजिएगा। अब हम जैन धर्म की बात करें, इसका विभाजन श्वेतांबर और दिगंबर। श्वेतांबर स्थूलभद्र और दिगंबर भद्रबाहु बहुत पूछा जाता है परीक्षा में। जो श्वेतांबर है श्वेत वस्त्र पहनते हैं, सफेद वस्त्र पहनते हैं। ये विंध्याचल के उत्तर, ये विंध्याचल के उत्तर क्या है? श्वेतांबर है। और वहीं दिगंबर जो कपड़े ही नहीं पहनते, निर्वस्त्र रहते हैं। और ये विंध्याचल के दक्षिण, माने विंध्यन पर्वत के ये दक्षिण में है और श्वेतांबर उत्तर में है। ये महावीर विवाहित और यह महावीर अविवाहित। जैन ग्रंथ पे विश्वास, माने श्वेतांबर जो है वो जैन ग्रंथ पे विश्वास रखते हैं, वहीं दिगंबर जो है वो जैन ग्रंथ पे विश्वास नहीं रखते। तो ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के स्क्रीनशॉट आप कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सभाओं की। सबसे पहले बौद्ध धर्म की सभाएं हम लोग देख लेते हैं। एक तरफ स्थान है, शासक है, अध्यक्ष और कार्य। जो पहली सभा हुई थी वो राजगिरी में हुई थी, अजातशत्रु शासक था और अध्यक्ष कौन थे? महाकल्प थे। अध्यक्ष कौन थे? महाकल्प। यहां पर क्या हुआ? संकलन होता है। किसका संकलन होता है? सुत्ती पिटक और विनय पिटक। राजमा, और कब? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। बौद्ध की जो पहली सभा हुई थी वो कब? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। विनय पिटक उपाली और सुत्त पिटक आनंद राजमा। अब जो दूसरा था जो दूसरा था अब उसको भी हम लोग को देखना होगा। ये वैशाली में हुआ। शासक कौन था? कालाशोक। दूसरी बौद्ध सभा जो हुई थी कालाशोक के समय हुई थी वैशाली में। अध्यक्ष कौन थे? सबकामीर थे। कार्य क्या था? महासंधिक। किसका विकास हुआ? अस्थविरादि का। घूम घूम कर एक ही स्थान पर धर्म, यहां पे क्या हुआ? घूम घूम कर प्रचार हुआ। माने जो स्थिरवादी थे, यहाँ पे स्थिरवादी और महासंधिक, यहाँ दो चीजों का विकास होता है। वैशाली में जो द्वितीय बौद्ध सभा आयोजित होती है कालाशोक के समय, जिसका अध्यक्ष था सबकामीर। यहां पर क्या होता है? स्थिरवादी और महासंधिक हुआ। तो जो स्थिरवादी हुए वो घूम घूम कर बौद्ध धर्म का प्रचार करते थे, और वहीं महासंधिक जो थे एक ही स्थान पर बौद्ध धर्म का प्रचार करते थे। और यह सभा सौ साल तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। जो दूसरा, तीसरी बौद्ध सभा जो हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी। कहां हुई थी? पाटलिपुत्र में अशोक के समय हुई थी। किसके? पाटलिपुत्र में अशोक के समय हुई थी। और मोगलीपुत्र अध्यक्ष थे। मोगलीपुत्र क्या थे? अध्यक्ष थे। किसका संकलन होता है यहां पे? अभिधम्म पिटक का संकलन होता है यहां पे। अभिधम्म पिटक का संकलन होता है कहां? द्वितीय बौद्ध सभा में। यहां पे प्रामाणिक जो प्रामाणिकता है इसकी संदिग्ध है भी। और दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व, कब? दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व। अब यहां पे है चौथा जो होता है कुंडल। चौथा जो बौद्ध सभा होती है कुंडलवन में होती है। शासक उस समय कनिष्क थे। वसुमित्र, वसुमित्र अध्यक्ष थे। और यहीं से बौद्ध धर्म दो शाखाओं में हीनयान और महायान में बटा था। कुकवा में, कहां पे? ये कुंडलवन हीनयान और महायान में बौद्ध धर्म बटा था, जो सौ ईस्वी में हुआ था। अब ईस्वी, इसके पहले जो तीनों हुए थे ईसा पूर्व में हुए थे। कहां पे? राजगिरी, वैशाली और पाटलिपुत्र। और कुंडलवन जो था ये चौथा बौद्ध सभा जो हुई थी ये सौ ईस्वी में हुआ था, जहां पर हीनयान और महायान ये धर्म मतलब बौद्ध धर्म दो भागों में टूटा हुआ था। हम आगे चलते हैं। अब हम देखते हैं सभाओं में जैन धर्म को।
एक तरफ स्थान है, अध्यक्ष है काल। तो पहला जो हुआ था पाटलिपुत्र में हुआ था। यहाँ पे दो सभाएं हुई थी जैन धर्म में। पहला जो हुआ था पाटलिपुत्र में, अध्यक्ष कौन थे? स्थूलभद्र। अब यहाँ पे क्या क्या कार्य हुआ था? बारह अंगों का संकलन हुआ था और यहीं पर विभाजन भी हुआ था, श्वेतांबर और दिगंबर। किसके समय? चंद्रगुप्त मौर्य के समय, तीन सौ ईसा पूर्व। कब? तीन सौ ईसा पूर्व। अगला जो सभा हुई थी वल्लभी, अध्यक्ष कौन थे? देवादि क्षमाश्रमण। ये छह सौ ईस्वी में जाकर हुआ। इसमें कार्य क्या था? जैन ग्रंथों का अर्धमगधी भाषाओं में संकलन किया गया। अर्धमगधी भाषाओं में क्या किया गया? संकलन किया गया। इस प्रकार हम लोगों ने इनकी जो सभाएं हुई थी उन सभाओं में हम लोगों ने एक अंतर देख लिया। अब इसी अंतर के साथ हम इस सेशन को और आगे आपके साथ लेकर चलते हैं। आप शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, लाइक नहीं किया तो लाइक करके रखिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करिएगा, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी भी आईडी इंस्टाग्राम पे दुर्गेश जायसवाल सर, उसे भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि मैंने पहले बताया मैं निःशुल्क E-Learning With Durgesh के माध्यम से पढ़ाने का प्रयास करता हूँ, अपने ज्ञान आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूँ। इधर हमारा बौद्ध धर्म है, इधर हमारा जैन धर्म है। तो बौद्ध धर्म में साहित्य मतलब बौद्ध साहित्य को हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। अब किसको हम लोग पढ़ने जा रहे हैं? बौद्ध साहित्य को। अब बौद्ध साहित्य में पहला जो नाम आता है सुत्त पिटक। क्या आता है? सुत्त पिटक। ये सुत्त पिटक क्या था? शायद आपको भी पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। बुद्ध के उपदेश थे। सुत्त पिटक में क्या थे? बुद्ध के उपदेश थे। यहीं पर बुद्ध के पुनर्जन्म का सिद्धांत था, जिसमें दीर्घ निकाय, जातक कथाएं, दीर्घ निकाय और जातक कथाएं। यहां पे बुद्ध का निधन, अंत्येष्टि, माने बुद्ध का पुनर्जन्म सिद्धांत, बुद्ध का निधन और अंत्येष्टि, कहां पे? सुत्त पिटक में। अगला आपके सामने है विनय पिटक। अगला क्या है? विनय पिटक। इसमें क्या है? संघ के नियम। इसमें क्या है? संघ के नियम। तीसरा है अभिधम्म पिटक, दार्शनिक सिद्धांत। फिर अगला है वैपुल्य सूत्र। वैपुल्य सूत्र, इसमें बुद्ध की जीवनी, क्या है? बुद्ध की जीवनी। ये महायान संप्रदाय, महायान संप्रदाय। ललित विस्तार, यहां पे क्या हुआ? ललित विस्तार हुआ। आगे देखते हैं, मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो मिनांडर तथा बौद्ध आचार्य नागसेन के मध्य वाद विवाद हुआ था। मिलिंद पन्हो में क्या है? मिनांडर तथा बौद्ध आचार्य नागसेन के मध्य जो वाद विवाद हुआ था। छठा जो साहित्य है बौद्ध साहित्य, बुद्ध चरित्र, अश्वघोष के साथ बहुत ज्यादा पूछा जाता है। बुद्ध चरित्र कौन लिखा? अश्वघोष। एक लाइन में पूछता है और इसे रट भी लीजिएगा अगर आप परीक्षा के लिए, तैयारी के लिए पढ़ रहे हैं और सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो वैसे आपकी मर्जी। और हम चाहेंगे पूरे तथ्य को पढ़े, समझे और अपने लोगों तक, मित्रों तक पहुंचाने का प्रयास करें। अब हम जैन साहित्य की तरफ बढ़ते हैं। जैन साहित्य क्या है? पहले तो आगाम कहा जाता है। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? आगाम कहते हैं। पूर्व में देखा जाए पहले प्राचीनतम ग्रंथ की संख्या कितनी थी? चौदह थी। कितनी थी? चौदह थी। केवल भद्रबाहु को जानकारी थी पूर्व की, और आगे चलकर छियालीस ग्रंथों का संकलन हुआ। पहले तो चौदह थे, लेकिन आगे चल कितना हुआ? छियालीस ग्रंथों का संकलन होता है। इसमें एक महत्वपूर्ण आता है, चाहेंगे हम लोग आप उसे देखें, आचरांग सूत्र। आचरांग सूत्र जिसमें जैन भिक्षुओं को पालन किए जाने वाले नियम हैं। यहीं पर बयालीसवें वर्ष कैवल्य की प्राप्ति। अब आइए कुछ और शब्दावली को देखते हैं। जैन का मतलब क्या है? इंद्रियों को जानने वाला। जैन क्या है? इंद्रियों को जानने वाला, सॉरी, इंद्रियों को जीतने वाला। जैन क्या है? इंद्रियों को जीतने वाला। महावीर ज्ञान प्राप्ति का पराक्रम। महावीर ज्ञान प्राप्ति का पराक्रम। अगला है निर्ग्रंथ, माने बंधन रहित, अरिहंत। फिर अगला है निगडना धम्मपुत्र, निगडना धम्मपुत्र, निगनाथ पुत्र, निगनाथ पुत्र, ये बौद्ध ग्रंथ में, ये क्या है? बौद्ध ग्रंथ में है। तो यहां पर आप लोग चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें या याद कर लें, या आप अगर नोट्स आपने लिया होगा तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, हम लिखते चल सकते हैं, स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। भगवती सूत्र, महावीर की जीवनी, परिशिष्ट पर्व हेमचंद द्वारा रचित। कल्पसूत्र जैन तीर्थंकरों की जीवन। आदि पुराण जिनसेन ने लिखी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य था जो आपके परीक्षा में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं। आप चाहें इनका डिफरेंस लिख लें, और मैं चाहूंगा ये नोट्स आप ले लें, घर बैठे आपको मिल जाएंगे, पीडीएफ में भी आप मिल सकता है। वैसे नोट्स बना लेंगे तो आपके लिए बेहतर है, मतलब पूरा माइंड मैप कॉन्सेप्ट पर बना हुआ है जो आपके परीक्षा में बहुत उपयोगी हो सकते हैं। वैसे आपकी मर्जी, लेकिन मेरा उद्देश्य यही है कि आपके लिए बहुत रामबाण साबित होने वाले हैं। अब फिर से जैन धर्म और बौद्ध धर्म को डिफरेंस हम लोग पढ़ने जा रहे हैं और ये देखेंगे अब क्या क्या है। सबसे पहले फिर हम लोग बौद्ध धर्म की तरफ चलते हैं। तो बौद्ध धर्म में गृह त्याग 29 वर्ष की उम्र में हुआ। कब हुआ? 29 वर्ष की उम्र में, जिसे निरंजना कहा गया। क्या कहा गया? निरंजना कहा गया। ज्ञान प्राप्ति महात्मा बुद्ध को 35 वर्ष की आयु में फल्गु नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे हुआ। मैंने जो ज्ञान प्राप्ति हुआ, निरंजना नदी, निरंजना जिसे निरंजना कहा गया, फल्गु नदी, फल्गु नदी हिंदू धर्म से भी संबंधित है, रामायण में भी वो जिक्र हुआ है, जहां पिंडा पराने जाते हैं लोग, वो भी फल्गु नदी के पास, बिहार में है, बोध गया में, गया में, गया जिले में फल्गु नदी है। तो ज्ञान प्राप्ति 35 वर्ष की उम्र हुआ था फल्गु नदी के तट पर पीपल वृक्ष के नीचे। तो यहाँ पे क्या चीजें मिली? गृह त्याग 29 वर्ष में, ज्ञान प्राप्ति 35 वर्ष में। गृह त्याग को निरंजना कहते हैं और ज्ञान प्राप्ति पीपल वृक्ष के नीचे, बोधि वृक्ष के नीचे फल्गु नदी के तट पर हुई थी। अब क्या क्या है, अब वही हम जैन धर्म में देखेंगे। तो जैन धर्म में गृह त्याग 30 वर्ष की उम्र में, अब ज्ञान प्राप्ति ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे 42 वर्ष की उम्र में। कितने वर्ष की उम्र में? 42 वर्ष की उम्र में। अब इनके पहले अनुयायी देखते हैं। बौद्ध धर्म के बुद्ध फर्स्ट अनुयायी बिंबिसार थे। पहले अनुयायी कौन थे? बिंबिसार। इसमें दो तरह के अनुयायी होते हैं, भिक्षुक सन्यासी होते हैं, उपासक गृहस्थ जीवन। माने अनुयायी दो हैं इनके, भिक्षुक और उपासक। भिक्षुक माने सन्यासी है और उपासक माने गृहस्थ जीवन है।
यहां पे कपिल वस्तु की सैर, जब कपिल वस्तु की सैर इन्हें चार लोग मिलते हैं, बूढ़ा व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, मृत व्यक्ति का शव और सन्यासी। महात्मा बुद्ध की पहली शिष्या माता गौतमी थी। कौन थी? माता गौतमी। अब हम लोग आते हैं जैन धर्म की तरफ। पहले अनुयायी जामिल, उनकी पुत्री प्रियदर्शनी का पति, माने उनकी पुत्री के पति जामिल जो थे उनकी पुत्री प्रियदर्शनी के पति थे। पहले भिक्षुणी, पहली भिक्षुणी उनकी जो थी चंपा, नरेश दधिवाहन की पुत्री थी। जैन धर्म में दो प्रकार की बात है, पंच महाव्रत, पंच महाव्रत में सन्यासी, पंच अणुव्रत गृहस्थ जीवन में। तो ये दोनों डिफरेंस, ये दोनों अंतर थे, आप इन्हें लिख सकते हैं। यहां देखिए कपिल वस्तु की सैर, बूढ़ा व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, शव, सन्यासी। पहली शिष्या जो थी माता गौतमी थी। अब हम लोग आगे आते हैं, बौद्ध धर्म की और सारी क्या विशेषता है जो हमारे परीक्षाओं में पूछी जाती है, पूछे जाते हैं और आपको भी पढ़ना होगा और जानना भी होगा। देखते हैं यहां पे क्या क्या है। पहला उपोसथ। उपोसथ में प्रत्येक पंद्रह दिनों में होने वाली सभा। उपोसथ क्या है? पंद्रह दिनों में होने वाली सभा को बौद्ध धर्म में उपोसथ कहते हैं। फिर अगला है पातिमोक्ष। उपोसथ क्या है? पातिमोक्ष का पाठ। जो पातिमोक्ष का पाठ है इसमें 226 पाप कर्म और उनके प्रायश्चित के तरीके हैं। और ये कहां पे है? विनय पिटक में। कहां है? विनय पिटक में है। कहां पर है? विनय पिटक में। ये प्रमुख विशेषता है बौद्ध धर्म की जो परीक्षा में पूछे जाते हैं। वस माने जब वर्षा, माने वर्षा के समय तीन महीने एक ही स्थान पर रहना, माने तीन महीने एक ही स्थान पर रहना वस। और वर्ष के बाद क्या, जब वर्षा समाप्ति हो जाएगी, माने वर्ष की समाप्ति, माने वर्षा के तीन महीना मतलब वर्षा बंद होने के बाद उसे हम पौरना कहते हैं। क्या कहते हैं? पौरना। माने वर्ष की समाप्ति पर बाहर जाना, माने वर्षा की समाप्ति पर बाहर जाना।
इसमें संघ में बच्चे, चोर, ऋणी व्यक्ति, रोगी व दासों का प्रवेश मना था। माने बौद्ध धर्म में संघ में, बौद्ध धर्म के संघ में दास, रोगी, ऋणी व्यक्ति, बच्चे, चोर, इनका प्रवेश मना था। संघ में प्रवेश के लिए पिता, माता, पति की आज्ञा जरूरी थी। माने संघ में प्रवेश के लिए पिता की आज्ञा, मां की आज्ञा, पति की आज्ञा जरूरी थी। ठीक, अब आगे हम लोग देखेंगे अष्ट महास्थान। अष्ट महास्थान क्या है और कहां है, परीक्षा में पूछे जाते हैं। पहला लुम्बिनी, जहां पर बुद्ध का जन्म हुआ था। इसका जिक्र रुम्मिनदेई अभिलेख में मिलता है, ये इंपॉर्टेंट है, वैसे पूरी नोट्स इंपॉर्टेंट है। इसका जिक्र रुम्मिनदेई अभिलेख में मिलता है, लुम्बिनी। बोध गया, ज्ञान की प्राप्ति। सारनाथ में पहला उपदेश दिया था इन्होंने। सारनाथ में क्या दिया था उन्होंने? पहला उपदेश दिया था। कुशीनगर महापरिनिर्वाण मृत्यु। कौशल पांचवा, संन्यासी जीवन मैक्सिमम 21 वर्ष तक। अब यहां पे देखिए, जेत राजकुमार द्वारा निर्मित जेतवन आश्रम श्रावस्ती में है। जेतराज राजकुमार द्वारा निर्मित जेतवन आश्रम कहां पे है? श्रावस्ती में है, जहां पर संन्यासी जीवन के लिए मैक्सिमम इक्कीस वर्ष है। अब अगला आता है राजगृह। ये क्या है? बौद्ध केंद्र वो सप्तपर्णी गुफा, बौद्ध केंद्र सप्तपर्णी गुफा है, विश्व शांति स्तूप यहीं पर है। अगला है वैशाली, अंतिम वर्ष। अंतिम वर्ष क्या था? वैशाली। मैंने वहां पर जहां पर रुकते थे बारिश के समय तीन महीने के लिए। संकिसा बुद्ध का यात्रा स्थल। ये थे अष्ट महास्थान। नौवां है बेलुवन, बिंबिसार द्वारा निर्मित वस स्थल। ये बिंबिसार द्वारा बना था। ये वेलुवन जो था ये बिंबिसार द्वारा निर्मित वस स्थल था। ऊपर के जो आठ हैं ये अष्ट महास्थान कहलाते हैं, परीक्षा में पूछे जाते हैं। कौन से इसमें से नहीं है।
बुद्ध का अंतिम संस्कार मल्ल गणराज्य में किया गया। बुद्ध का अंतिम संस्कार मल्ल गणराज्य में किया गया। बुद्ध ने श्रावस्ती में अंगुलीमाल नामक डाकू को शिक्षित किया। बुद्ध ने क्या किया? श्रावस्ती में जो अंगुलीमाल डाकू था उसे क्या किया था? शिक्षित किया था उन्होंने। अवंती के शासक चंड प्रद्योत ने बुद्ध को आत्म आमंत्रित किया, परंतु वे नहीं जा सके और अपने शिष्य महाकच्चायन को भेजा। अवंती के जो शासक चंद्रप्रघोत ने बुद्ध को आमंत्रित किया, लेकिन वे नहीं जा सके, उन्होंने अपने शिष्य महाकच्चायन को भेजा था। इनके जो उपदेश थे उनकी भाषा पाली थी। संघ में स्त्रियों के प्रवेश को अनुमति कहां मिली? वैशाली मिली, पूछा जाता है। संघ में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति कहां मिली? वैशाली में मिली। बुद्ध के गुरु अलार कलाम परीक्षा में पूछा जाता है, कौन है? अलार कलाम। अलार कलाम परीक्षा में खूब पूछा जाता है। बख्तियार खिलजी ने बौद्ध मठों को नष्ट किया। बख्तियार खिलजी ने क्या किया था? बौद्ध मठों को नष्ट किया था। तो यहां से परीक्षा के लिए कई उपयोगी और महत्वपूर्ण चीजें हमें पढ़ने को, जानने को मिलती हैं। अब हम लोग और आगे चलते हैं, देखते हैं कि अब आगे आपको और क्या पढ़ना और क्या समझना है। तो आप लोग समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही किसी को? चलिए अगला हेडिंग है बोधिस बौद्ध धर्म के बोधिसत्व। पहला है अवलोकितेश्वर पदमपणि, माने विशेष गुण दया काम का अवतार। अवलोकितेश्वर क्या है? विशेष गुण दया और काम का अवतार, पदमपणि। अगला दूसरा है मंजूश्री, बुद्ध बुद्धि को प्रखर करना। मंजूश्री क्या है? बुद्धि को प्रखर करना। लक्ष्मी मंजूश्री माने एक हाथ में तलवार, भूल व भ्रम का नाश। माने एक हाथ में तलवार अगर है तो भूल व भ्रम का नाश। दूसरे हाथ में पुस्तक, बौद्ध सिद्धांत। माने एक हाथ में तलवार होना चाहिए जिसमें भूल और भ्रम का नाश हो, और दूसरे हाथ में पुस्तक, बौद्ध सिद्धांत। फिर क्या है? वज्रपाणि, क्षितिगर्भ, मैत्रेय, भावी बुद्ध। मैत्रेय क्या थे? भावी बुद्ध।
वज्रयान संप्रदाय सातवीं सदी में सर्वज्ञ मित्र कश्मीर में, मतलब ये क्या था? तंत्र मंत्र पर बल, तारा देवी का संबंध बुद्ध के साथ है। सहजायान बंगाल में बौद्ध धर्म के पतन का कारण। वज्रयान संप्रदाय सातवीं सदी में जो सर्वज्ञ मित्र कश्मीर संबंध है, वही तंत्र मंत्र बल तारा देवी के संबंध बुद्ध के साथ है। सहजायान क्या है? ये बंगाल में बौद्ध धर्म के पतन का कारण है। अब यह महायान, माध्यमिक और शून्यवाद नागार्जुन, विज्ञानवाद योगार्थ असंग व मैत्रेयनाथ। माने महायान में माध्यमिक और शून्यवाद नागार्जुन और विज्ञानवाद योगानाथ, योगायार्थ असंग व मैत्रेयनाथ। ठीक है, अब हम लोग और आगे चलते हैं। अब हम देखते हैं क्या और चीजें आपको पढ़ने के लिए मिल सकती हैं। देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है आपके लिए जो परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई संघ का प्रमुख बनना चाहता था। देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई जो संघ का प्रमुख बनना चाहता था। नौ नालंदा बिहार पाली अनुसंधान संस्थान है यहाँ पे। सुभद्र बुद्ध द्वारा शिक्षित किया गया अंतिम व्यक्ति। सुभद्र क्या था? बुद्ध द्वारा शिक्षित किया गया अंतिम व्यक्ति। स्तूप का अर्थ किसी वस्तु का ढेर, किसी वस्तु का ढेर है। अंतिम है बौद्ध धर्म की अन्य विशेषताएं, जैन धर्म की अन्य विशेषताएं क्या है? जैन धर्म की अन्य विशेषताएं। जैन धर्म के सबसे बड़े विद्वान, जैन धर्म सबसे बड़ा जैन विद्वान संस्कृत का जयचंद था। माने सबसे बड़ा जैन विद्वान संस्कृत का कौन था? जयचंद था। जैन साहित्य की जो भाषा थी, जैन साहित्य की भाषा अर्धमगधी थी। क्या थी? अर्धमगधी थी, लेकिन महावीर की भाषा जो थी वो प्राकृत थी। जैन साहित्य की भाषा अर्धमगधी थी, लेकिन महावीर की भाषा प्राकृत थी। पार्श्वनाथ ने जैन संघ की स्थापना की। पार्श्वनाथ ने क्या की थी? जैन संघ की स्थापना की थी। आगम क्या है? जैनों की धार्मिक पुस्तक, जैनों की धार्मिक पुस्तक क्या है? आगम। अब जैन मतानुयायी कृषि व युद्ध के विरोधी थे। माने जैन मतानुयायी जो थे वो कृषि करने के और युद्ध करने के घोर विरोधी थे। और जैन भिक्षुओं को सोना छूना मना था। माने जैन भिक्षुओं को सोना छूना मना था।
चंद्रगुप्त मौर्य संलेखना विधि द्वारा शरीर का त्याग किए। अकाल से निपटने का में असफल थे, ये अकाल से निपटने में असफल थे और संलेखना विधि द्वारा क्या किया उन्होंने अपने शरीर का त्याग किया। संलेखना क्या था? बिना खाए पिए। ठीक। जैन धर्म की पहली थेरा आर्य सुधर्मा है। चौदह पूर्व प्राचीनतम जैन धर्म ग्रंथ। जैन तीर्थ स्थल, अगली जो हेडिंग है जैन तीर्थ स्थल, अयोध्या, राम जन्मभूमि जो है अयोध्या, वो जैन धर्म की तीर्थ स्थली है। पांच तीर्थंकरों का जन्म जिसमें ऋषभ देव भी सम्मिलित है, वो कहां पे? अयोध्या में। समेध शिखर झारखंड के हजारीबाग में है। बीस तीर्थंकरों का निर्माण स्थान है ये समेध शिखर। कुंडन अच्छा कैलाश पर्वत ऋषभ देव का निर्माण स्थान है। कुंडन ग्राम वैशाली बिहार में महावीर का जन्म स्थान। राजगृह विपुलांचल पर्वत पर पहला धर्मादेशना। पावापुरी नालंदा के निकट बिहार में है, महावीर के निर्माण प्राप्त हुआ यहाँ पे। श्रवण बेलगोला बहुत ज्यादा पूछा जाता है। श्रवण बेलगोला का संबंध आधुनिक भारत के इतिहास से जो परीक्षा हमको पूछा जाता है। यहां पर गोमतेश्वर की साढ़े सत्रह फीट ऊंची मूर्ति है। केसरिया नाथ मेवाड़ के ऋषभ देव की उपासना केसर से की जाती है केसरिया नाथ में। आगे है गोमतेश्वर बाहुबली की मूर्ति ऋषभ देव के पुत्र। गोमतेश्वर में क्या है? गंग नरेश रचमल के मंत्री चामुंड राय द्वारा स्थापित है। महामस्तकाभिषेक मेला बारह साल में एक बार लगता है। सोनागिरी दतिया मध्य प्रदेश में 108 जैन मंदिर है। तो ये हम लोगों ने देख लिया और पढ़ लिया। एक सवाल मैं आपसे जरूर पूछना चाहूंगा और मैं चाहूंगा इसका जवाब भी आप जरूर दें। कौन सा ऐसा स्थान है जो जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों संबंधित है, परीक्षा में खूब पूछा जाता है? उसका जवाब इस वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर दीजिएगा। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, जरूरत पड़ेगा रोक रोक के देखिएगा, कोशिश करिएगा इसके नोट्स भी बनाकर रखिएगा ताकि कहीं भी किसी प्रकार आपकी कोई दिक्कत ना होने पाए। जहां कोई दिक्कत कोई समस्या हो प्रश्न पूछ सकते हैं। ये निःशुल्क सेशन आपके लिए काफी उपयोगी होगी। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर आप चाहते हैं इस तरह की वीडियो की सीरीज आपको मिलती रहे तो वीडियो को ज्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। और अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के रखिएगा।
वीडियो को जहां भी देख रहे हैं शेयर करिएगा, पेज को फॉलो करिएगा, सब्सक्राइब करके रखिएगा, आपकी भी मर्जी है। और E-Learning With Durgesh का ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर एनसीईआरटी की सभी नोट्स छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध है, पढ़ सकते हैं वहां पे। और अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप जानकारी भी यहाँ से ले सकते हैं। और एक और बात है कि टेलीग्राम पर आप सभी लोग जरूर जुड़िएगा, ताकि हर वीडियो के नोट्स की जो नोटिफिकेशन है वो आपको कहां पर मिलती है, टेलीग्राम पर मिलती है। टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है दुर्गेश सर बिना स्पेस के, E-Learning With Durgesh आ जाएगा। और आप लोग नंबर मैं आज फिर से लिख दे रहा हूं, देखिए आप, हाँ इंस्टाग्राम पे मेरी भी आईडी है दुर्गेश जायसवाल सर, फॉलो कर सकते हैं, और E-Learning With Durgesh को भी फॉलो कर सकते हो, आपकी मर्जी। E-Learning With Durgesh एक प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से मैं अपनी क्लासेज, अपनी बातें पहुंचाता हूं। कोई और भी प्लेटफॉर्म भी मिल सकता है जहां भी मुझे मतलब लोगों तक फैले। आप भी इस चैनल वीडियो को उठाकर कहीं भी डाल सकते हैं जहां तक लोगों की मदद हो सके। तो इस प्रकार आज के सेशन में हम लोगों ने प्राचीन भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ा, जहां से परीक्षा में सवाल आते हैं। आगे क्रमवार रूप से चंद तथ्यों को पढ़ते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि आपकी परीक्षा में यहाँ से खूब झोला भर भर के खूब सारे सवाल आए। आप सभी को बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नए सेशन, एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। हाँ, ये क्रम जारी रहेगा, आगे भी आपके साथ मिलेगा, ये वीडियो लंबी भी होगी।